Hello everyone, I hope everybody is doing all right. मेरा नाम तितिक्ष सुएरा है। आप लोग मुझे आज की current affairs और DAILY NEWS ANALYSIS की क्लास में देख रहे हैं। अगर आप लोग मुझे Environment एंड इकोलॉजी की लेक्चर सीरीज़ में फॉलो नहीं करते तो आप मुझे वहाँ पर भी कर सकते हैं। उसके अलावा अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Telegram group का लिंक मैंने नीचे डाल दिया, उसके ऊपर अभी आते हैं। उससे पहले <clears throat> आज अपन क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं, सबसे पहले रेगुलेटरी बॉडीज़ के अंदर ट्राई को देखेंगे, ठीक है, ट्राई। और यहाँ पे जो है उन्होंने ब्रॉडबैंड वगैरह की कुछ टाइम पहले डेफिनेशन चेंज करी थी, उसके बारे में थोड़ा बहुत देख लेंगे, ज़्यादा कुछ खास काम का नहीं है। दयानंद सरस्वती ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के लिए। अभी क्या हुआ है रिसेंटली जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने टू हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी पे दयानंद सरस्वती कुछ कुछ काफ़ी कुछ बोला है, ठीक है। तो ये अपने लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से इसको देखेंगे, स्पेक्ट्रम को कवर करेंगे इसके साथ में, ठीक है। उसके अलावा smart cities and ODF, ODF क्या चीज़ होती है, ओपन डिफेक्शन फ्री विलेजेस, ठीक है। तो ये ओपन डिफेक्शन फ्री का क्या सीन है, और स्मार्ट सिटीज़ के बारे में ये बोला गया कि स्मार्ट सिटीज़ जो है वो आ, अब नेक्स्ट मंथ तक सारी की सारी कंप्लीट हो जाएगी। जो हंड्रेड स्मार्ट सिटीज़ एक बार आ, करी थी, सेट करी थी, वो सारी की सारी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी। और अब जो है उसके अंदर स्मार्ट सिटीज़ के अंदर और क्या-क्या चीज़ें हैं, आई सी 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 क्या होता है, ओ डी एफ के बारे में कुछ कुछ चीज़ें देखेंगे, ठीक है। उसके अलावा एप्पल एंड माइक्रो एल ई डीज़, तो ये आपने जो है थंबनेल में देखा होगा, वैसे ऐसा कुछ भी नहीं, थोड़ा सा अट्रैक्टिव उस, उस हिसाब से लगाया था। साइंस एंड टेक के लिए काफ़ी ज़्यादा काम का है। साइंस एंड टेक कहाँ कहाँ पे आपके काम आएगा, एक तो जी एस पेपर वन में, किसका जी एस पेपर वन प्री का, प्लस जी एस पेपर थ्री में, किसका जी एस पेपर थ्री मेन्स का, समझ में आया? तो यहाँ पर ये काम आएगा। फिर उसके अलावा क्या चीज़ है, एरो इंडिया, एरो इंडिया का अभी शो चल रहा है। वैसे एरो इंडिया के ऊपर हर साल ही कुछ ना कुछ होता है, लेकिन क्वेश्चन ही पूछते नहीं है, कभी भी नहीं पूछते हैं, ठीक है। और उसके बाद भी थोड़ा बहुत कुछ एक बार देख लेंगे। गंगा रिवर मैप ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिवर, रिवर्स के ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछते हैं, तो इसे अपन बहुत ज़्यादा डिटेल के अंदर कवर करने वाले हैं। गंगा का पूरा रिवर मैप कहाँ से कहाँ जा रही है, नहीं जा रही है, जो भी पूरा सिस्टम है। उसके अलावा साइक्लोन गैब्रियल, साइक्लोन गैब्रियल भी बहुत ज़्यादा वैसे अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अपन यहाँ पे क्या चीज़ें पढ़ सकते हैं, तो अपन एक तो साइक्लोन्स और साइक्लोन्स की जो भी सिस्टम होता है, एक तो उस चीज़ को पढ़ा जा सकता है। दूसरी एक जो चीज़ होती है साइक्लोन्स के अलावा कि वहाँ का जो मैप है, ये साइक्लोन गैब्रियल कहाँ पर अभी जो है रिसेंटली न्यूजीलैंड जो है उन्होंने एक वहाँ पर एक एडवाइजरी वगैरह जारी करी गई है कि भाई ये गैब्रियल वगैरह आने वाला है, तो आप थोड़ा ध्यान रखें। तो अपने लिए एक तो साइक्लोन और उससे रिलेटेड चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं Geography के पर्सपेक्टिव से, है ना, जी एस वन के पर्सपेक्टिव से, और जी एस थ्री के अंदर जो है कुछ एक Environment में शायद पूछ ले तो बाकी जी एस वन के पर्सपेक्टिव से। और उसके अलावा क्या चीज़ है, उसके अलावा जो वहाँ का मैप है तो उस मैप के बारे में कुछ एक थोड़ा बहुत बेसिक देख लेंगे, ज़्यादा इसके डीप में नहीं घुसेंगे। ओशिनिया का मैप थोड़ा सा देख लेंगे अपन, ठीक है, तो उसके अंदर भी ज़्यादा डीप में नहीं घुसेंगे। साइक्लोन के ऊपर मैंने Geography वगैरह की चीज़ें यहाँ पर नहीं डाली है, उसे आप पर्सनली जो है पढ़ सकते हैं, कहाँ से, तो एन सी ई आर टी से।
ठीक है, उसके बाद क्या चीज़ है, चाइना एंड अक्साई चीन। अक्साई चीन के अंदर चाइना जो है वो एक रेलवे लाइन बना रहा है, इसके बारे में आई होप आप लोगों ने सुना ही होगा। तो इसके बारे में अपन कुछ पढ़ेंगे कैसे 1962 वॉर भी है जो उसके पीछे यही रीज़न था, उसके अलावा क्या मतलब सिमिलर रीज़न था। उसके अलावा क्या चीज़ है कि चाइना और यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर का पूरा मैप है, ठीक है, उस मैप को डिटेल में कवर करने वाले हैं, एक एक मैप को। तो इसमें जम्मू कश्मीर का मैप भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इन सब चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस देंगे दयानंद सरस्वती, उसके अलावा यहाँ पर नहीं, एरो इंडिया नहीं, ठीक है, दयानंद सरस्वती, उसके अलावा गंगा रिवर मैप और अक्साई चीन का मैप, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले कल के जो क्वेश्चंस थे, कल जो अपन ने सीए पढ़ा उसमें से कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इनका आंसर आपको कहाँ लिखना है, कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना है। कुछ भी आपको डाउट वगैरह हो तो आप जो है वहाँ पर पूछ सकते हैं। इनका जो इनको सॉल्व करने का प्रोसेस है वो कब करूँगा, वीडियो के एंड में करूँगा। तब तक आप जो है कमेंट सेक्शन में इनको आराम से अटेम्प्ट करें और उसमें लिखें। और उसके अलावा Telegram group के अंदर भी मैं इनको पोस्ट करता हूँ, तो अक्सर लोग पूछते हैं कि इनके आंसर्स कहाँ हैं, आंसर्स यहाँ हैं, इस वीडियो में है, ठीक है। चलो, which of the following are examples of viruses, इसमें से कौन सा जो है वायरसेस का एग्जाम्पल है। आपके पास ऑप्शन हैं H one N one, zooxanthellae, hepatitis B और इन्फ्लुएंजा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर ये ऑप्शंस नहीं है, सॉरी, ये जो है स्टेटमेंट टाइप जो भी उन्होंने दे रखे हैं, और यहाँ पे ये आपके ऑप्शंस हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या चीज़ है, which of the following pairs, देखो ये बहुत रिसेंट जो 2022 के अंदर जो सिस्टम बैठा है उसके ऊपर ये है, ठीक है क्वेश्चन। तो which of the following pairs 2022 pre में, ठीक है, which of the following pairs are correctly match, इसमें से कौन सा पेयर जो है करेक्टली मैच हुआ है। पी सेवेंटी का मतलब है पार्ट सेवनटीन, ठीक है, तो पार्ट सेवनटीन, पार्ट एट और पार्ट टेन, ठीक है, इनके अंदर पार्ट सेवनटीन के अंदर ऑफिशियल ऑफिशियल लैंग्वेज है कि नहीं है, पार्ट एट के अंदर यूनियन टेरिटरीज है कि नहीं है, पार्ट टेन के अंदर शेड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरियाज है कि नहीं है, ये सब आपके जो है ऑप्शंस हैं। सिर्फ इनमें से कोई भी सिर्फ एक पेयर, इनमें से कोई भी दो पेयर्स, ये तीनों के तीनों पेयर्स, या फिर इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pairs are correctly match, same वापस सेम फॉर्मेट है। यहाँ पर देखो ये आर्टिकल्स हैं आपके, ठीक है, यहाँ पर ये आर्टिकल्स दे रखे हैं, आर्टिकल 351, उसके अलावा आर्टिकल 44 और आर्टिकल 6। अब जो आर्टिकल 6 है वो सिटीजनशिप के अंदर आता है कि नहीं आता, आर्टिकल 44 डीपीएसपी के अंदर आता है कि नहीं आता, आर्टिकल 351 डीपीएसपी के अंदर आता है कि नहीं आता, ठीक है। Which of the following is not a fundamental right, इसमें से कौन सा एक फंडामेंटल राइट नहीं है, ठीक है। तो आपके ऑप्शंस यहाँ पर ये हैं, इसमें से डायरेक्ट चुनना है, एबीसीडी में से कोई भी एक चुनो। Freedom of commercial ads, freedom of silence, right to propagate one's views, या फिर right to access to a welfare state, ठीक है। Question number 58, which of the following are parts of Western Ghats, इसमें से कौन से वेस्टर्न घाट्स के पार्ट्स हैं, ठीक है। ये भी कल अपन ने वेस्टर्न घाट्स वगैरह डिटेल के अंदर कवर करा, तो वापस एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन है, देखो, ताल कावेरी, कुदेरमुख, शेषाचलम, वेनुकोंडा, श्रीमली और शेवरॉय। शेषाचलम के ऊपर मेरे ख्याल से प्री के अंदर क्वेश्चन पूछ रखा है, ठीक है।
करेक्ट आपके मतलब जो ये ऑप्शंस हैं वो ऑप्शंस आप ये हैं वन और टू सिर्फ ये दोनों ही, ठीक है। उसके अलावा वन फोर फाइव ये, ये और ये वाला, उसके अलावा थ्री फोर फाइव सिक्स यहाँ पे नीचे ये सारे के सारे, या फिर one two three four five six सारे के सारे टोटल, ठीक है। फिर उसके बाद इस लेक्चर की PDF की लिंक आपको कहाँ मिलेगी, तो इस लेक्चर के PDF की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, ठीक है। और क्या मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में आपको Environment एंड इकोलॉजी की लेक्चर सीरीज की लिंक भी मिलेगी। उसके अलावा Art & Culture के ऊपर जो कुछ शॉर्ट वीडियोस वगैरह अपलोड कर रखे हैं वो भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। उसके अलावा आमीना मैम जो है बहुत आज या कल के अंदर ही, अ, rivers of India and the world के ऊपर कोर्स जो है शुरू कर देंगे, तो आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अगर अच्छा ना लगे तो डिसलाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। अपनी टेलीग्राम जो सेव्ड मैसेजेस की, अ, जो चैट है उसके अंदर भी इसको शेयर करके सेव कर सकते हैं, अगर इसके अंदर आपको कुछ ऐसा लगे जो आपको लेटर डेट पे देखना हो। उसके अलावा ये पिछले कुछ वीडियोज़ हैं, इन वीडियोज़ को भी देख सकते हैं, काफ़ी कुछ काम की चीज़ें हैं इनके अंदर। ये Telegram group है, ठीक है, इसका लिंक आपको PDF में मिल जाएगा। ये Telegram group है और नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक इसे ज्वाइन नहीं करा तो ज्वाइन कर लें। नोटिफिकेशंस को ऑन करना मत भूलें रेगुलर अपडेट के लिए। आमीना मैम जो है, अ, अभी Art & Culture की उनकी वीडियो चल ही रही हैं। उसके अलावा भी दूसरे काफ़ी सारे जो, अ, इंपॉर्टेंट नोट्स वगैरह होते हैं मैं यहाँ पर डालता रहता हूँ। और जो है आप भी अपने कुछ डाउट्स वगैरह अगर आपको कुछ लगे तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर क्या है, फोर जी नेम ओनली। चलो ये फर्स्ट न्यूज़ है। फर्स्ट न्यूज़, न्यूज़ के अंदर इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे कुछ खास नहीं है, ये मेंस के लिए, मेंस के पर्सपेक्टिव से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बाकी अपन ज़्यादा इसमें डिटेल में घुसेंगे नहीं। यहाँ पे बस बात इतनी सी है कि, अ, अभी क्या हो रहा है कि ब्रॉडबैंड जगह जगह एक तो है नहीं अपने पास, इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में अपन बहुत ज़्यादा पुअर हैं, काफ़ी ज़्यादा पिछड़े हुए हैं। उसके अलावा क्या चीज़ें जहाँ पर इंटरनेट कनेक्टिविटी भी है, तो ये जैसे आपको पता होगा कि जो अपने भी फोर जी और फाइव जी के अपन मतलब फोर जी के जो अपन प्लान्स करवाते हैं, ठीक है, तो फोर जी के जो, अ, फोर जी के जो प्लान्स करवाते हैं उस फोर जी के प्लान्स के अंदर क्या होता है, वो बोलते हैं कि भाई आपको तीस एम बी पी एस तक की स्पीड मिलेगी और आपको जो है, अ, मिनिमम पाँच एम बी पी एस तो मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है, इतना मिलेगा उतना मिलेगा। अब मैं क्या थोड़ा आउटर पेरीफेरी में रहता हूँ, ठीक है, मेजॉरिटी ऐसा हो सकता है कि काफ़ी सारे लोग दिल्ली में या फिर जो भी शहरों में उसके एकदम सेंटर में रहते हो, लेकिन थोड़ा जो आउटर, आउटर पेरीफेरी में रहते हैं उनकी जो मैक्सिमम स्पीड उनको मिलती है that is four M B P S, ठीक है, मैक्सिमम स्पीड है ना। तीस एम बी पी एस की तो जो अंदर जो सिटी के अंदर रहते हैं ना उन्हें भी यूजुअली नहीं मिलती है, ठीक है। तीस एम बी पी एस की जो स्पीड होती है तो जो एकदम अंदर रहते हैं, शहर के अंदर रहते हैं, उन्हें भी यूजुअली जो है तीस एम बी पी एस की स्पीड नहीं मिलती है। तो यहाँ पे बात तो कर देते हैं इतने की मिलेगी उतने की मिलेगी, मिलती नहीं है। अब ब्रॉडबैंड जो चीज़ होती है, ब्रॉडबैंड के अंदर एक प्रॉमिस स्पीड होती है कि कम से कम five one two K B P S की हम आपको देंगे ही देंगे। ये रूल बने हुए, किसने रूल बनाया, तो जो रेगुलेटरी बॉडी है इस केस के अंदर, जो रेगुलेटरी बॉडी है उसका क्या नाम है, telecom regulatory authority of India, TRAI, इन्होंने ये रूल्स बनाए। अब ये ऐसी बात बोलते हैं कि भाई कम से कम इतनी स्पीड तो हम देंगे ही देंगे, लेकिन क्या इतनी स्पीड मिलती है? नहीं मिलती है।
ठीक है, इतनी भी स्पीड नहीं मिलती। काफ़ी सारे जो पेरीफेरी रीजन्स वगैरह हैं वहाँ पर इतनी स्पीड भी नहीं मिल रही, काफ़ी ज़्यादा सर्विस पुअर है, काफ़ी ज़्यादा इश्यूज हैं। तो इस वजह से अब इन्होंने है, उसके अलावा भी रूल्स चेंज कर दिया और बोल दिया मिनिमम टू एमबीपीएस की स्पीड आपको देनी पड़ेगी, तभी आप जो है ब्रॉडबैंड कहलाएंगे, है ना। एमबीपीएस की स्पीड आपको देनी पड़ेगी तभी आप जो है ब्रॉडबैंड कहलाएंगे। उसके अलावा क्या चीज़ है, बस यहाँ पे रेलटेल वगैरह के बारे में कुछ दे रखा, वाइट स्पॉट्स ग्रे स्पॉट्स, इसको आप पढ़ सकते हैं PDF से। ट्राई के बारे में देखते हैं, ट्राई अपने लिए इंपॉर्टेंट है। ट्राई क्या चीज़ है, देखो रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है, telecom regulatory authority of India, regulatory bodies के ऊपर पहले भी क्वेश्चंस आ चुके हैं, आगे भी क्वेश्चन आए तो कोई बहुत ज़्यादा जो है वैसी वाली बात नहीं होगी, इसके ऊपर रेगुलेटरी बॉडीज़ के ऊपर वैसे ही पूछते हैं, ठीक है। अब 1997 के अंदर इसे बनाया गया था, इस पे एक इसके लिए अलग से स्टैट्यूटरी एक्ट आया था, ठीक है, तो ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। उसके अलावा क्या चीज़ है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या होते हैं, तो पहला ऑब्जेक्टिव होता है कि जो टेलीकम्युनिकेशंस है उनकी ग्रोथ को नर्चर करना, ठीक है, स्टेट के अंदर, इंडिया के अंदर उनकी ग्रोथ को नर्चर करना, बढ़े टेलीकम्युनिकेशंस, ठीक है। उसके अलावा जो टेलीकॉम सर्विसेज है उनकी रेट हो गई, उनके टैरिफ्स वगैरह जो भी हैं उनकी रेट फिक्सेशन जो है फिक्स करना, उसके अलावा REVISE करना कि अभी तुम कितना चार्ज कर सकते हो कितना नहीं कर सकते हो, और एक फेयर और ट्रांसपेरेंट पॉलिसी होना, क्या होना, फेयर और ट्रांसपेरेंट पॉलिसी Environment होना। फिर उसके बाद क्या चीज़ है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है ट्राई का, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर, ये इतना ज़्यादा अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके अलावा क्या चीज़ है, अगर इसकी कंपोजिशन देखो तो कंपोजिशन के अंदर एक तो चेयरपर्सन होता है, प्लस दो फुल टाइम मेंबर्स होते हैं और प्लस दो हाफ टाइम या पार्ट टाइम मेंबर्स होते हैं, समझ में आया, ठीक है। तो two whole time members and two part time members, सारे के सारे जितने भी हैं वो उनको कौन अपॉइंट करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करती है, यानी कि यूनियन गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। फिर यहाँ पे इसका टेन्योर दे रखा है, ये भी अपने लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ बता दी थी कि महर्षि दयानंद जो है उनके बारे में काफ़ी कुछ दे रखा है और आर्य समाज और इसके ऊपर फोकस करा गया। अब अपन यहाँ पर डिटेल में पढ़ेंगे एक बार कि ये क्या चीज़ है। अपन बेसिकली इतना ही पढ़ेंगे इस, इस वीडियो के लिए, क्योंकि वीडियो फिर वो बहुत ज़्यादा लंबे लंबे हो जाते हैं। तो इस वीडियो के अंदर अपन लार्जली इतना ही कवर करेंगे। उसके अलावा भी मैंने यहाँ पे ये सब कुछ दे रखा है, कहाँ पर है, अगर ये यहाँ पर नहीं मिले तो और कहाँ पर मिलेगा, स्पेक्ट्रम के अंदर मिलेगा, ठीक है। जिस किसी के पास भी स्पेक्ट्रम नहीं है तो जो भी बुक पढ़ता है, ठीक है, उस बुक से इसको पढ़ सकता है, दयानंद सरस्वती आर्य समाज वाला केस, ठीक है। अब देखो दयानंद सरस्वती आर्य समाज, इनको अपन कहाँ पढ़ते हैं, तो एक पर्टिकुलर चैप्टर आता है, ठीक है, जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के अंदर, ठीक है, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के अंदर आता है सोशो रिलीजियस रिफॉर्म्स, ठीक है, social religious reform movement, social religious reforms जो भी आप कुछ कह लो, तो उनके अंदर एक चीज आती है आर्य समाज एंड दयानंद सरस्वती, ठीक है। अब यहाँ पर क्या चीज़ है, यहाँ पर सबसे पहले आर्य समाज की जो संस्थापक थे वो संस्थापक कौन थे, तो दयानंद सरस्वती थे। इनका ओरिजिनल नाम क्या था, मूल शंकर था। एक बार जो है प्री के क्वेश्चन के अंदर आया हुआ है कि जो अ, स्वामी विवेकानंद है, उनका ओरिजिनल नाम क्या था, ठीक है। कमेंट सेक्शन के अंदर लिखकर बताओ उनका ओरिजिनल मतलब, ओरिजिनल मतलब असली नाम जो भी वो क्या था, ठीक है। तो इनका असली नाम क्या था, मूल शंकर। क्या था, मूल शंकर, याद रखना है, भूलना नहीं है। आर्य समाज के ये फाउंडर थे। रिवाइवलिस्ट जो है ये वैसे मूवमेंट फॉर्म के अंदर रिवाइवलिस्ट था, ऑल्दो इसका कंटेंट जो वहाँ पे जो चीज़ें जो इनमें लिखी हुई थी वो ऐसी नहीं थी, ऑल्दो रिवाइवलिस्ट था, जो बातें ये करते थे, जैसे इन्होंने बहुत ज़्यादा फेमस स्लोगन दिया था, ये भी शायद प्री में आ चुका है, ठीक है। इन्होंने बहुत ज़्यादा फेमस स्लोगन दिया था, गो बैक टू वेदास, है ना, गो बैक टू वेदास। इसके अंदर वो ये नहीं बोलते थे कि जो वैदिक एज है उसके अंदर वापस चले जाओ, नहीं, एज तो मॉडर्न ही रहेगी, लेकिन जो स्टडीज अपन ने छोड़ दी है, ठीक है, उसको आप जो है वापस से इनकॉर्पोरेट करो और उनका जो है जो वैदिक लर्निंग है, वैदिक प्योरिटी ऑफ रिलीजन है, ठीक है, इन सब का आप जो है रिवाइवल करो। Not a revival of Vedic times, Vedic times का नहीं, लेकिन जो है रिलीजन और लर्निंग वगैरह उनका, ठीक है। इन्होंने मॉडर्निटी को एक्सेप्ट करा था, ठीक है। तो ये और अपने कहाँ काम में आता है, देखो एक तो प्री में काम में आएगा, दूसरा जी एस वन में काम आएगा, तीसरा ये चीज़ जो है अपने अगर किसी के सोशियोलॉजी ऑप्शनल है तो उसमें काम में आएगा, और किसी के अगर जो है हिस्ट्री ऑप्शनल है तो वहाँ पर भी काम आ सकता है, ठीक है। अब देखो फिर उसके बाद क्या चीज़ है, फर्स्ट आर्य समाज। फर्स्ट आर्य समाज की जो यूनिट बनाई गई थी इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, ऐसे ट्रिवियल और वैसे वाले बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछते हैं आजकल, ठीक है। तो आर्य समाज की जो पहली यूनिट बनाई गई थी कहाँ पर बनाई गई थी, बॉम्बे में बनाई गई थी। कहाँ पर बनाई गई थी, बॉम्बे में बनाई गई थी। जो हेडक्वार्टर्स थे इसके, हेडक्वार्टर्स कहाँ है, हेडक्वार्टर्स लाहौर में है, ठीक है, मतलब थे उस समय पर, ठीक है। लाहौर, लाहौर कहाँ पर है आज की तारीख में, पाकिस्तान में, ठीक है। उसके अलावा ये जो है फेमस इन्होंने एक बुक लिखी थी, उसका नाम था सत्यार्थ प्रकाश, ये भूलना नहीं है, ठीक है। इसके ऊपर भी डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। तो अभी तक अपन ने क्या क्या पढ़ा, एक तो सबसे पहले दयानंद जो सरस्वती हैं, ठीक है, उन्होंने आर्य समाज की इस्टेब्लिशमेंट करा, ठीक है। इनका ओरिजिनल नाम क्या था, मूल शंकर था। मूल शंकर के अलावा अपन ने और क्या पढ़ा, इन्होंने जो है फर्स्ट टाइम जो आर्य समाज वगैरह की जहाँ पर यूनिट बिठाई थी वो कहाँ पे था, बॉम्बे था। बॉम्बे के अलावा जो है हेडक्वार्टर इनका कहाँ पे था, लाहौर के अंदर था। उसके अलावा इन्होंने एक बुक रिलीज करी थी, उस बुक का क्या नाम था, उस बुक का नाम था सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है, उस बुक का नाम सत्यार्थ प्रकाश था। उसके अलावा क्या चीज़ है, जो प्राइमरी जो इनकी बातें थी वो ये थी कि भाई गो बैक टू वेदास, है ना। और इसमें ऐसा है कि वो मॉडर्निटी को एक्सेप्ट करते थे कि नहीं करते थे, बिल्कुल करते थे। अच्छा, तो फिर वेदास के अंदर जाने का क्या मतलब था, जो वैदिक लर्निंग है उसके ऊपर जाओ, जो वैदिक जो रिलीजन वगैरह है उसके ऊपर जाओ, समझ में आया। तो इसके ऊपर बात ये करते हैं। उसके अलावा क्या चीज़ है, एक क्लासलेस और कास्टलेस सोसाइटी की बात करते थे। किसकी बात करते थे, क्लासलेस और कास्टलेस सोसाइटी की। तो इसीलिए अलग अलग काफ़ी सारी चीज़ों के अंदर आप इनके ऊपर जो है फोकस डाल सकते हैं मल्टीपल क्वेश्चंस के अंदर। यूनाइटेड इंडिया रिलीजियस, अब अगर कुछ जीएस पेपर टू के अंदर भी कुछ क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, सोशल जस्टिस में, या फिर जो है अगर जीएस पेपर वन में सोसाइटी से अगर कुछ क्वेश्चन आ जाता है, या फिर ऐसे में अगर ऐसा, वैसा आजकल पूछते नहीं है ऐसे में ऐसे क्वेश्चन, लेकिन अगर अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, तो आप इसे वहाँ पर भी डाल सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट बात क्या है, इंपॉर्टेंट बात ये है कि आप कैसे जो आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनका यूटिलाइजेशन करते हैं, ठीक है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो यूनाइटेड इंडिया की बात करते थे रिलीजियसली, सोशली और नेशनली, या India free from foreign rule वगैरह, ये ठीक है। इंस्पिरेशन इन्होंने कहाँ से ली थी, वेदास से ली थी। इंडिया रॉक ऑफ एजेस इसको ये कहते थे। तो इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है किसी वन डे एग्जाम के अंदर, ज़्यादा चांसेस है, UPSC में भी क्या पता पूछ लें नहीं पूछे कि भाई इंडिया रॉक ऑफ एजेस क्या चीज़ है, ठीक है। उसके अलावा क्या चीज़ है, education ऑन वेदांत, वेदांत से, वेदांत के अंदर इन्होंने education ली थी। वेदांत क्या चीज़ है, इसे अपन एथिक्स के अंदर पढ़ते हैं। और ये जो education ली थी किससे ली थी, तो स्वामी विराज नंदा से ली थी। किससे ली थी, स्वामी विराज नंदा से ली थी, ठीक है। तो इन्हें भी याद रखना, स्वामी विराज नंदा, इसके ऊपर भी जो है क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ऐसे ही पर्सनालिटीज़ के ऊपर क्वेश्चन पूछते हैं वो जिनका आपने नाम कभी नहीं सुना होगा। जैसे 2022 के अंदर एक क्वेश्चन आया कि जो रविंद्रनाथ टैगोर हैं, अब रविंद्रनाथ टैगोर का नाम तो सबने सुना है, ठीक है, शांति निकेतन का नाम सुना है, उन, उनसे बंगाल वगैरह को भी अटैच करा है, काफ़ी सारी जो है नाइटहुड वगैरह इन सब चीज़ों को भी अटैच करा है, वो सब चीज़ें ठीक है। इन्होंने पूछा कि इन्होंने जो है आंध्र प्रदेश के अंदर ये वाली पोयम लिखी थी कि नहीं लिखी थी। अब आप एक बार इतना याद कर सकते हो कि इन्होंने ये पोयम जो है लिखी थी कि नहीं लिखी थी, ये पोयम कहाँ लिखी थी, ये तो बहुत ज़्यादा भारी बात हो जाती है, ठीक है। तो वेरी हाई हैंगिंग फ्रूट हो जाता है तो ये ऐसा ही क्वेश्चन इन्होंने पूछा, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। लेकिन अब ठीक है, यहाँ पर जो अपने पास है उसे तो एक बार ढंग से पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर क्या चीज़ है कि मॉडर्निटी को इन्होंने एक्सेप्ट करा और वेदांता की इन्होंने education ली थी कहाँ से, स्वामी विराज नंदा से। किससे ली थी, स्वामी विराज नंदा से। तो अभी तक अपन ने क्या क्या पढ़ लिया, आर्य समाज, दयानंद सरस्वती जो है इनका असली नाम, उसके अलावा जो मूल शंकर, ठीक है, उसके अलावा क्या चीज़ है, बॉम्बे, लाहौर, ये सब चीज़ें देख ली। बुक अपन ने देखा सत्यार्थ प्रकाश, उसके अलावा मॉडर्निटी और ये चीज़ देखी। और क्या चीज़ अपन देख सकते हैं, और अपन चीज़ देख सकते हैं कि जो कास्टलेस एंड क्लासलेस सोसाइटी, उसकी ये बात करते हैं, ठीक है। उसके अलावा क्या देखा, उसके अलावा क्या देखा, तो ये चीज़ हो गई, ये चीज़ हो गई, ठीक है। हाँ, education इन्होंने वेदांता में education ली और किससे ली है, स्वामी विराज नंदा से ली है, स्वामी विराज नंदा, ठीक है, इनसे education ली है। उसके अलावा क्या चीज़ है, पुराण वगैरह ये सब चीज़ें हो गई, पुराण को इन्होंने क्रिटिसाइज करा था। नेक्स्ट यहाँ पर क्या चीज़ लिखी हुई है, इसको मैं वैसे ही बता देता हूँ, बाद में आप लोग पढ़ सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने लिखा कि जो पॉपुलर हिंदी हिंदू बिलीफ है, एस्केपिस्ट बिलीफ है, ये कैसा बिलीफ है, एस्केपिस्ट बिलीफ है। इस एस्केपिस्ट बिलीफ के अंदर आदमी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहता, ठीक है, एथिक्स के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ। आदमी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहता, आदमी कुछ भी काम धाम वगैरह उसके अंदर ज़्यादा नहीं करना चाहता। आदमी जो है आलस और आलस की तरफ जा रहा है आदमी, है ना। और आलस की तरफ भी कैसे जा रहा है आदमी? आदमी को एक जो हिंदू बिलीफ्स जो चल रहे हैं, ठीक है, करंटली मतलब उस समय जो भी अभी भी जो वही चल रहे हैं, ठीक है, तो उस बिलीफ्स के अंदर जो पुराण और जो गीता वगैरह है, इन सब के अंदर ऐसी बातें लिखी हुई है कि तू काम करे जा, फल की चिंता मत कर, ठीक है। और जो है तू एक तो ये बात होगी काम करे जा, फल की चिंता मत कर। दूसरी बात ये कि भाई ये मोह माया के पीछे भागने का कोई मतलब नहीं है। तो अक्सर काफ़ी सारे लोग इसके ऊपर फोकस करते हैं कि मोह माया के पीछे भागने का कोई मतलब नहीं है। अब आप देखोगे तो काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं, आईआईटी कर रखी है उन्होंने, आईआईएम कर रखी है, आजकल तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, आईआईटी आईआईएम कर रखी है। अब क्या कर रहे हैं, अब क्या बने हुए हैं, अब बाबा बने हुए हैं, है ना, जगह जगह अलग अलग जाकर जो भी प्रवचन वगैरह देते हैं। और वैसे उनके पास अगर आप देखो तो बहुत मॉडर्न फ़ोन है, बहुत मॉडर्न घड़ियाँ हैं, ये है वो है, बहुत मॉडर्न वो गाड़ियों में घूम रहे हैं, फुल उनका सिस्टम है। और वैसे वो कह रहे हैं कि भाई हमने तो सब रेनाउंस कर दिया। तो बात क्या चीज़ है, बात ये है कि ये जो प्रॉपर्टी है ना, इसी प्रॉपर्टी से आज अपन अमेरिका नहीं है, ठीक है। इसके ऊपर और कौन फोकस करता है, इसके ऊपर और जो है अपन अगर सोशोलॉजी या फिर एथिक्स भी पढ़ेंगे तो वहाँ पर मैक्स वेबर वगैरह लोग इसके ऊपर फोकस करते हैं, ठीक है, ठीक है। ये लोग बोलते हैं कि जो वेस्टर्न सोसाइटीज है, वेस्टर्न सोसाइटीज क्यों ग्रो करी, इसीलिए ग्रो करी, इसीलिए ग्रो करी क्योंकि वहाँ का रिलीजन जो है उसके अंदर वो प्रोटेस्टेंट रिलीजन और वो सारी बातें हैं, ठीक है, तो इसलिए उनका ग्रोथ हुआ। हिंदू जो इंडियन सोसाइटी है, ठीक है, इंडियन सोसाइटी का ग्रोथ ना होने के कारण यही है कि वहाँ का जो रिलीजन है उसकी वजह से उनकी ग्रोथ नहीं हुई। अब इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि ऐसा नहीं है कि भाई हमारा रिलीजन ख़राब है, हमारा रिलीजन ऐसा है वैसा है, वो वाली बात नहीं है। बात ये है कि जो रिलीजन की जो फेसेट्स हैं वो उस कैपिटलिस्ट माइंडसेट की तरफ नहीं ले जाते हैं, समझ में आया। उसके अलावा सिर्फ अपना रिलीजन नहीं, मैं यहाँ पे प्रोटेस्टेंटिज्म की बात कर रहा हूँ, प्रोटेस्टेंटिज्म क्रिश्चियनिटी का पार्ट है। उसके अलावा और वहाँ पर क्या है, उसके अलावा वहाँ पर जैसे जो कैथोलिक्स हैं, तो कैथोलिक्स भी ऐसी ही बात करते हैं जैसी अपन बात करते हैं, कैथोलिक्स भी प्राइमरीली वैसी ही बात करते हैं। कैथोलिक्स भी बोलते हैं कि भाई ये सब चीज़ें मत करो, आप जो आए हो तो ये जेल है, जो ये अर्थ है, ठीक है, अर्थ अर्थ नहीं है, अर्थ जो है जेल है, ठीक है। जेल क्यों है, आप वैसे स्वर्ग के हो लेकिन आपने बढ़िया काम नहीं करे, जो एडम एंड ईव थे उन्होंने बढ़िया काम नहीं करे, इसलिए आपको जो है जेल के तौर पे नीचे भेज दिया गया। तो आप अभी कारागार में हो, अपना जो भी वो काट रहे हो, तो ज़्यादा आप उम्मीद वगैरह मत रखो, चुपचाप अपना काम करो, फिर आप बाद में जो है सबके सब हेवन में जाओगे, ठीक है, लार्जली सबके सब हेवन में जाओगे, इसकी वो बात करते हैं। तो यहाँ पर ये बात है कि आदमी यहाँ से यहाँ से निकलना चाहता है, ठीक है, कि मैं किसी भी तरीके से यहाँ से निकल जाऊँ, समझ में, इस अर्थ से निकल जाऊँ, इसको बेहतर नहीं बना बनाना चाहता, समझ में। वहीं प्रोटेस्टेंट जो लोग हैं वो कहते हैं कि कोई जेल वेल नहीं है, यही आपका घर है और इसी को आपको बेहतर बनाना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की करनी ताकि आपको हेवन मिले, ठीक है, तो ऐसी बात करते हैं वो। यहाँ पर ये बोलते हैं कि जो वेदांत है, वेदांत बिल्कुल भी इन सब की बात नहीं करता कि ये सब आप काम छोड़ दो, ये कर दो, वो कर दो, और जो ऐसे घूमते रहो, ये करो वो करो, इसकी वेदांत बात नहीं करता है। ठीक है, तो अपन को वेदांत को नहीं बोलना है। वेदांत के टाइम पे अपन बहुत ज़्यादा माइटी थे, पावरफुल थे। यहाँ पे एक बात समझने वाली ये है कि जब ये चीज़ें पॉपुलर बिलीफ में थी, देखो मैं समझाता हूँ आपको, बात ये भी आती है कि जैसे अगर आपने कभी एक दिन मान लो कुछ ऑरेंज कैंडी खाई, ठीक है, और वो ऑरेंज कैंडी खाने के बाद क्या हुआ, उस ऑरेंज कैंडी खाने के बाद आपको अचानक से जुकाम हो गया, है ना। अब ज़रूरी नहीं है कि ऑरेंज कैंडी और जुकाम डायरेक्टली रिलेटेड हो, ठीक है, हो सकता है रिलेटेड हो, कुछ ना कुछ हो सकता है कि भाई ऑरेंज कैंडी के अंदर एक ऐसी चीज़ डाल दी जिसकी वजह से जो है कुछ हो गया, या ऑरेंज कैंडीज के अंदर यूजुअली वो जो है कुछ वायरस वगैरह आ जाता है, ऐसे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन बहुत ज़्यादा कोई वैसी वाली बात नहीं है, लेकिन आदमी उस दिमाग में सोचेगा तो सही, हर बार उसके दिमाग में ये चीज़ रहेगी कि नहीं यार ऑरेंज कैंडी खाने से जो है मैं बीमार हुआ तो ऑरेंज कैंडी कभी भी नहीं खाऊंगा। एक्चुअली माइंडसेट वैसा ही है। जब पुराण लिखे गए तो पुराण जो पुराण है और गीता है, है ना, और उसके अलावा जो रामायण है, ये सारी की सारी चीज़ें अगर इनका आप जो है एक रिलीजियस उसको छोड़ के और इसके बाद एक ऊपर साइंटिफिक और उस हिसाब से पढ़ोगे थोड़ा, ठीक है, थोड़ा आ, मतलब अपने माइंड को खोल के पढ़ोगे, तो अगर उस चीज़ को पढ़ोगे तो वहाँ पे ये सब चीज़ें कहाँ पर हैं, ये सारी की सारी चीज़ें गुप्तास के अंदर आई है। जितने भी टेम्पल्स हैं, है ना, गुप्तास से पहले कभी टेम्पल थे ही नहीं। गुप्तास की जो एज I उससे पहले एक भी टेम्पल नहीं था, कोई टेम्पल नहीं, कोई मूर्ति नहीं। मूर्ति तो वैसे भी बहुत लंबे टाइम तक कुछ भी नहीं थी, ठीक है, लेकिन गुप्तास से पहले कोई टेम्पल नहीं, कोई मूर्ति नहीं, कुछ भी नहीं, ना पुराण थे, ना गीता थी, ना रामायण था, ना कुछ भी था। अब गुप्तास कौन थे? गुप्तास जो थे वो वैश्य पीपल थे, ठीक है, याद रखना, ठीक है, अलग अलग वर्ण होते थे ना, तो गुप्तास जो थे, गुप्तास वैश्य पीपल थे, और वो जो है यूजुअली किंग्स कौन होते थे? क्षत्रिय होते थे, समझ में आया? वैश्य तो बिजनेसमैन होते थे, ये क्षत्रिय नहीं थे। तो उसके बाद इन्हें कुछ इस तरीके से एस्टैब्लिश करना था अपने आप को, जैसे आजकल जो है काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं, not to be very political, but काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई वो जो राहुल गांधी है वो आजकल अपने आप को हिंदू दिखाना चाहता है, क्योंकि उसके सामने जो मतलब जो अपोनेंट है वो बहुत ज़्यादा हिंदू हैं और वैसे हैं, तो वैसी वाली बात है। अब राहुल गांधी जब जहाँ से जो उनकी रूट्स है वो बहुत ज़्यादा हिंदू और बहुत ज़्यादा वैसे शुरुआत से ऐसे नहीं रहे, लेकिन जो दूसरे जो उनके ओपोनेंट्स हैं जो अभी जो पार के अंदर हैं वो बहुत ज़्यादा हिंदू और एक्टिव और वैसे हैं। तो इस वजह से राहुल गांधी भी अपने आप को ऐसा दिखाना चाहते हैं कि भाई मेरे को कुछ ना कुछ स्ट्रांग होल्ड मिले, समझ में आया? तो वैसी ही यहाँ पे बात है। गुप्तास ने भी सेम चीज़ करी, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, समझ में आया? तो गुप्तास ने भी सेम चीज़ करी, उन्होंने ये सारे पुराण, गीता, रामायण और ये सब चीज़ें लिखवाई, और उसके अलावा जो है आ, क्या कहते हैं, इतने सारे मंदिर वगैरह बनवाए, काफ़ी सारी अलग अलग चीज़ें वगैरह लेकर आए। ऐसे कहा जाता है कि गुप्तास जो है वो Art & Culture का गोल्डन एज थी, काफ़ी कुछ इन सब चीज़ों के अंदर काफ़ी कुछ आया, ताकि एक माइंडसेट लोगों के अंदर बैठ जाए, एक छाप बैठ जाए कि नहीं गुप्ता हमारे राजा हैं, समझ में आया? ठीक है, तो इस इस वजह से ये चीज़ हुई। तो अब यहाँ पर क्या चीज़ हुई कि ये चीज़ यहाँ से शुरू हुई, इससे पहले क्या था, गुप्तास ने तो बहुत ज़्यादा बढ़िया करा, लेकिन गुप्तास के बाद में आप देखोगे ना तो लार्जली कुछ भी नहीं है अपने पास।
कोई बड़ी मेजर पावर जो है उस लेवल की रही ही नहीं है गुप्तास के बाद में। गुप्तास से पहले बहुत थे, लेकिन गुप्तास से, गुप्तास के बाद में कोई भी मेजर हिंदू पावर की मैं बात कर रहा हूँ, कोई भी मेजर हिंदू बड़ी पावर नहीं रही है। उसके बाद में मुगल इन्वेजन हो गए, ये हो गया, वो हो गया, ये सब आ गए, ठीक है। मतलब मुगल इन्वेजन तो खैर बहुत बाद में स्लेव डायनेस्टीज आ गई, ये वो ये वो, काफ़ी सारी चीज़ें हुई। लार्जली जो हिंदू की पावर और जितनी भी वो शान और शौकत वगैरह थी वो सब खत्म हो गई, है ना, ये सब खत्म हो गई। लेकिन देखो मज़ेदार बात बताता हूँ, लेकिन जब वेद थे तो वेद के टाइम पे आप देखो, वेद के टाइम पे कितनी सारी बड़ी बड़ी डायनेस्टीज थी, उनका कोई जो है मतलब कोई वो ही नहीं है, ठीक है, ता, कोई तारीफ ही नहीं कर सकता। जैसे अगर आप देखो तो अशोका जो, अशोका की जो डायनेस्टी थी, ठीक है, उसके अलावा जो मौर्य डायनेस्टी थी, है ना, मौर्य डायनेस्टी कितनी बड़ी, कितनी पावरफुल थी। उसके अलावा भी बाद में इतनी सारी जो अलग अलग डायनेस्टीज आई, गुप्तास भी जब आए तब थे तो पावर में वेद ही थे ना, ठीक है। उसके अलावा भी जो मल्टीपल डायनेस्टीज आई, जो आर्यंस ने जो मेजर कंट्रोल करा, तो उन सब के पीछे वेद थे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये समझने वाली बात है कि इन्होंने इस तरीके से समझा कि ऑरेंज कैंडी यानी कि पुराण, गीत, गीता, रामायण वगैरह ये सब ऑरेंज कैंडी है, ये सब खराब है, इनको नहीं खाना, समझ में आया? इनको खाने से जुकाम हो जाता है। देखो हमको इतने सदियों से जुकाम चल रहा है, जब हम इनको नहीं खा रहे थे और किसको खा रहे थे, वेद को, मतलब वेद को पढ़ रहे थे, तब हम पावरफुल थे, समझ में आया। तो इस माइंडसेट से भी कहीं ना कहीं इन्होंने ये कुछ बात कही है। काफ़ी थोड़ा बहुत ये थोड़ा लंबा हो गया, बट आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई हो। डिबेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा डीप डिबेट है। चलो, advocate that God soul and matter प्रकृति, ठीक है, इन्होंने, अच्छा देखो यहाँ पर क्या बात होती थी, यहाँ पर ये बात होती थी कि तुम जो है इन सब चीज़ों को छोड़ दो, ये सब इल्यूजन है, माया है, लास्ट में तुम्हें मोक्ष मिलेगा जब तुम जो है जो तुम्हारा परम तत्व है, जो भगवान है, उनके साथ में मिल जाओगे, एक हो जाओगे। इन्होंने ये बात बोली कि ये सब ढबोसले हैं, कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, गॉड जो है वो अलग है, प्रकृति जो मैटर जो है वो अलग है, समझ में आया, ठीक है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, दोनों डिस्टिंक्ट है और एटर्नल एंटिटीज हैं, चलती रहेंगी, समझ में आया, ठीक है। और हर इंडिविजुअल को अपने सेल्वेशन के लिए काम करना चाहिए, अपने लिए काम करना चाहिए, अपनी मुक्ति के लिए काम करना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि इन्होंने सेल्वेशन को रिनाउंस करा है, सेल्वेशन की बात करी इन्होंने, लेकिन इन्होंने कहा है कि भाई every individual had to work out his own salvation, समझ में आया। उसके अलावा क्या चीज़ है, जो नियति का जो ये चल रहा था कि भाई जो भी नियति है, जो भी तुम्हारी डेस्टिनी है वो होकर रहेगा, उसको इन्होंने बहुत ज़्यादा अटैक करा और उसके बारे में बोला कि भाई ये फालतू बात है और कोई नियति वियति नहीं है, तुम काम करो। और कर्म के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इन्होंने फोकस करा, थियरी ऑफ कर्म, ठीक है, कि तुम काम करोगे तो फिर तुम्हें जो है बढ़िया मिलेगा, काम करो, बट इसमें ये नहीं है कि सिर्फ खुद के लिए काम करो, दूसरों के लिए भी काम करो, समझ में आया। उसके अलावा क्या है, हिंदू ऑर्थोडॉक्सी जो थी और कास्ट रिजिडिटीज थी, अनटचेबिलिटी थी, आइडोलेट्री, आइडोलेट्री का मतलब होता है कि uh, जो मूर्ति पूजन होता है, ठीक है, आइडोलेट्री हो गया, पॉलीथीज्म हो गया, पॉलीथीज्म का मतलब खूब सारे भगवान, ये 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 गणेश जी, शिव जी और विष्णु जी वगैरह वगैरह, ऐसे खूब सारे भगवान, ठीक है, वो पॉलीथीज्म। मोनोथीज्म का मतलब एक सिंगल भगवान।
ठीक है। मोनोथीज्म का मतलब एक सिंगल भगवान, जैसे आर आर एम आर जो है वो मोनोथीस्ट थे, है ना। मोनोथीस्ट का मतलब वो एक सिंगल किसी भी मान लो, शिव जी तो शिव जी और कुछ नहीं, खत्म, एंड ऑफ स्टोरी, समझ में आप। उसके अलावा क्या चीज़ है, बिलीफ इन मैजिक, ठीक है, मैजिक वगैरह के अंदर बिलीफ, एनिमल सेक्रीफाइसेस, ठीक है। और उसके अलावा सी वॉयेजेस, पहले ये होता था कि भाई जो है अपन को सी वॉयेज पे नहीं जाना, ठीक है, अगर आपने जो है समुंदर पार कर लिया तो आपका रिलीजन छूट जाएगा, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा होता था। इस चक्कर में जो है महात्मा गांधी को भी काफ़ी कुछ फेस करना पड़ा। अगर आप कभी महात्मा गांधी की बुक पढ़ेंगे तो उसमें देख सकते हैं। तो उसके अलावा जो है और श्राद्ध वगैरह का जो अपने यहाँ पे सिस्टम होता है, श्राद्ध को भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा वो करा था, ठीक है, कि ये भी कोई मतलब की बात नहीं है, सब ख़राब चीज़ें हैं, ये है वो है, तो इनके ऊपर इन्होंने बात करी थी, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा क्या चीज़ें मेंस के लिए, ये वाला पार्ट जो था बताया मेंस के लिए इंपॉर्टेंट था, जो ये वाला जो पार्ट आपको लिखवा है ये सारा प्री के लिए इंपॉर्टेंट था। उसके अलावा क्या चीज़ है यहाँ पे और भी मैंने बहुत कुछ दे रखा है, ये टेन गाइडिंग प्रिंसिपल्स वगैरह दे रखे हैं। टेन गाइडिंग प्रिंसिपल्स के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है प्री के अंदर, ठीक है, मेंस में भी आ सकता है, प्री में भी आ सकता है, है ना। तो ध्यान रखना प्री मेंस के अंदर ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये जो है जी एस वन में ही पूछेंगे, है ना, जी एस फोर में भी आ सकता है। उसके अलावा जो है सोशोलॉजी वगैरह अगर कोई ऑप्शनल है आपका तो उसमें भी आ सकता है, ठीक है। चलो तो इनको पढ़ना ये है, लेकिन इतना इम्पोर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ें। फिर स्मार्ट सिटीज़ के बारे में मैं आपको बता रहा था कि स्मार्ट सिटीज़ का जो है नेक्स्ट मंथ तक पूरा इनका कंप्लीट हो जाएगा। स्मार्ट सिटीज़ के अंदर एक जो चीज़ है कि टोटल स्मार्ट सिटीज़ कितनी, हंड्रेड है ना, और integrated command and control centres, ठीक है, इसके ऊपर भी कुछ बीच में न्यूज़ आई थी तो इसे भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। Integrated command and control centres क्या होते हैं, आई सी सी सी, इनके अंदर जो है एक सिंगुलर सेंटर बनाते हैं, नर्व सेंटर टाइप बनाते हैं, ठीक है, वहाँ से ही सारे जो भी ऑपरेशंस वगैरह होते हैं उन्हें काफ़ी सारे ऑपरेशंस को मैनेज किया जाता है। और जो है सिटी के अंदर सर्वेलेंस मेंटेन की जाती है, ठीक है, सर्वेलेंस मेंटेन की जाती है ताकि सेफ्टी बनी रहे। और अगर कोई एक्सेप्शनल हैंडलिंग वगैरह, मतलब अगर कोई एक्सेप्शनल कुछ केस वगैरह हो जाता है या डिजास्टर मैनेजमेंट वगैरह, अगर अपन को कुछ मतलब डिजास्टर वगैरह हो जाता है तो उसमें अपन को हैंडलिंग में, मैनेजमेंट में मदद मिले, समझ में आप। Twenty four by seven manual maintenance की यहाँ पर बात है। Smart living, smart environment, smart economy, smart governance, smart population, smart mobility, इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान दिया गया। उसके अलावा क्या है, स्मार्ट सिटीज मिशन, यहाँ पे स्मार्ट सिटीज मिशन के बारे में कुछ दे रखा है। अगर कोई, अगर प्री के अंदर क्वेश्चन आ जाए कि smart cities mission is a central, central sector scheme, तो ये सही होगा या गलत होगा? गलत हो जाएगा, क्योंकि ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम नहीं है, ठीक है, याद रखना। फिर उसके बाद क्या चीज़ है, दो हज़ार पंद्रह के अंदर इसे शुरू करा गया था, सौ सिटीज़ को ट्रांसफॉर्म करने का था, नेसेसरी कोर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का, क्लीन सस्टेनेबल Environment का ध्यान रखने का, डिसेंट लाइफ प्रोवाइड करने का, ठीक है। फीचर्स की अगर बात करें तो जो सिटी के अंदर एक तो जो इंप्रूवमेंट जो पहले से जो बिल्डिंग्स वगैरह बनी हुई है, ठीक है, तो ब्राउन डेवलपमेंट और ग्रीन डेवलपमेंट दोनों चीज़ें, ठीक है, ग्रीन फील्ड एंड ब्राउन फील्ड। तो सिटी के अंदर इंप्रूवमेंट वगैरह करेंगे जो पहले से जो चीज़ें हैं, रीडेवलपमेंट करेंगे कुछ एक चीज़ें हैं जो उनका वापस रीडेवलपमेंट वगैरह करेंगे, रिन्यूअल करेंगे, और सिटी की जो है बाउंड्रीज है उन्हें भी एक्सटेंड करेंगे, थोड़ा बढ़ाएंगे, समझ में आप।
वॉकवेज बनाना, पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग बनाना, उसके अलावा साइकिलिंग ट्रैक्स, ये सब ये सब चीज़ें। फिर क्या चीज़ है, नेक्स्ट चीज़ ओडीएफ आता है। ओडीएफ पढ़ने से पहले एक बार रिवीजन करेंगे क्या क्या पढ़ा। यहाँ पर अपन ने ट्राई के बारे में देखा, ट्राई की जो मेंबरशिप है, ठीक है, ट्राई के बारे में देखा। सबसे पहले बिना देखे लिखते हैं तो ट्राई जो है किसके साथ आया था, ट्राई एक्ट के साथ आया था, ठीक है, स्टैट्यूटरी एक्ट है। उस एक्ट के आने के बाद क्या चीज़ हुई, उस एक्ट के आने के बाद में इस रेगुलेटरी अथॉरिटी को बनाया गया जिसके अंदर एक तो चेयरपर्सन होगा और एक दो जो है फुल टाइम मेंबर होंगे, ठीक है, और दो जो है वो पार्ट टाइम मेंबर्स होंगे, समझ में आया, ठीक है। तो ये चीज़ करेगी। उसके अलावा क्या चीज़ है, उसके अलावा चेयरपर्सन की रिटायरमेंट की 65 और 3 ईयर्स है, ठीक है, इसको आप देख सकते हैं। और क्या चीज़ है, हाँ, इनके ऑब्जेक्टिव क्या है भाई, ट्राई का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है, तीन फंक्शंस, प्राइमरी फंक्शंस आप कुछ भी बोल लो। सबसे पहले तो जो टैरिफ्स हैं उनकी रेट्स को फिक्स करना और REVISE करना, ठीक है, फिक्स करना और REVISE करना। उसके अलावा जो है टेलीकम्युनिकेशन का जो Environment है, ठीक है, टेलीकम्युनिकेशन जो सेक्टर है उसको स्ट्रेंथन करना इंडिया के अंदर, ठीक है। उसके अलावा ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी लेकर आना जो ओवरऑल टेलीकम्युनिकेशन Environment है उसके अंदर, ठीक है, इसके ऊपर इनका फोकस है। Regulate telecommunication services, fixation revenue, ये सब बता दिया मैंने आपको। फेयर एंड ट्रांसपेरेंट पॉलिसी, ये सब चीज़ें हो गई। कंपोजिशन अपन ने देख लिया है, 65 और 3, ये चीज़ भी अपन ने देख ली है। दयानंद सरस्वती के बारे में अपन ने पढ़ा। दयानंद सरस्वती के बारे में क्या चीज़ पढ़ी, सबसे पहले दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज को बनाया था। इस आर्य समाज की जो फर्स्ट जो यूनिट थी वो कहाँ पर थी, बॉम्बे में थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे था, लाहौर में था। उसके अलावा जो है इनका ओरिजिनल नाम क्या था, ठीक है, तो मूल शंकर इनका ओरिजिनल नाम था, ठीक है, क्या नाम था, मूल शंकर। उसके अलावा क्या चीज़ है, उसके अलावा जो है इन्होंने एक बुक भी लिखी थी, उस बुक बुक का क्या नाम था, तो सत्यार्थी प्रकाश, सत्यार्थी प्रकाश उस बुक का नाम था, है ना। सत्यार्थी प्रकाश के अलावा जो है इन्होंने वेदास को वापस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी थी। और ये जो मूवमेंट था ये वैसे मूवमेंट कैसा था, रिवाइवलिस्ट नेचर का था, है ना, रिवाइवलिस्ट नेचर का था, ठीक है। इसे अपन डिटेल में वापस करेंगे। रिवाइवलिस्ट वैसे जी चीज़ सिंपल सा मतलब इसका ये होता है कि जो पुरानी चीज़ें उनको वापस रिवाइव करना। एक रिवाइवलिस्ट होता है और दूसरा रिफॉर्मिस्ट होता है, मतलब अभी जो चीज़ें चल रही है उनको पूरा चेंज करो, ठीक है। लेकिन क्या ये मॉडर्निटी वगैरह को एक्सेप्ट नहीं करते थे? बिल्कुल करते थे। उसके अलावा क्या चीज़ है, वेद की जो वेदा वेद की जो लर्निंग वगैरह थी, प्लस वेद का जो रिलीजन था उसको ये काफ़ी ज़्यादा जो है ध्यान देते थे। जो हिंदू ऑर्थोडॉक्सी थी, उसके अलावा जो पुराण थे, है ना, पुराण थे, है ना, पुराण हो गए, और क्या चीज़ हो गई, और जो कास्ट रिजिडिटीज थी, है ना, उसके अलावा और क्या चीज़ हो गई, उसके अलावा जो कास्ट एंड क्लास के जो भी सब्जुगेशंस वगैरह होते थे वो, और अनटचेबिलिटी और आइडोलेट्री और पॉलीथीज्म, है ना, इन सारी चीज़ों को ये अपोज करते थे, समझ में आया। उसके अलावा क्या चीज़ है, इन्होंने जो है शिक्षा कहाँ से ली थी, तो इन्होंने वेदांत के अंदर ज्ञान प्राप्त करा था, और ये किससे लिया था, तो स्वामी वज्र विराजनंदा, सॉरी वज्रनंदा नहीं विराजनंदा, ठीक है, विराजनंदा, ठीक है। उसके अलावा क्या चीज़ है, पुराण वगैरह ये सब मैंने आपको बता दिया, मॉडर्निटी वगैरह बता दिया, विराजनंदा वगैरह बता दिया, बस ये सब चीज़ें। इंडियाज रॉक ऑफ एजेस, ये किसको कहते थे, वेद को कहते थे। फिर क्या चीज़ है, स्ट्रांगली क्रिटिसाइज हिंदू बिलीफ वगैरह ये सब हो गया। नियति को ये काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज करते थे और कर्म की बात करते थे, है ना। चलो हंड्रेड स्मार्ट सिटीज़ के बारे में यहाँ पे पढ़ा। आईसीसीसी क्या चीज़ होती है, आईसीसीसी क्या चीज़ होती है, इंटीग्रेटेड कमांड कंट्रोल सेंटर, है ना। सौ सिटीज़ के अंदर बनाएंगे। इस आईसीसीसी से क्या चीज़ होगी, तो एक तो जो है रियल टाइम सर्वेलेंस होगी, है ना, और सेफ्टी मेंटेनेंस होगी, और उसके अलावा अचानक से अगर कोई जो है अनएक्सपेक्टेड इवेंट वगैरह हो जाता है तो उसके अंदर उसको हैंडल करने में अपन को मदद मिलेगी, कोई डिजास्टर का मैनेजमेंट वगैरह करने में अपन को मदद मिलेगी, है ना। और ट्वेंटी फोर बाय सेवन जो है यहाँ पर मेंटेनेंस वगैरह का ध्यान रखा जाएगा, जो भी इंपॉर्टेंट क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है। और सर्वेलेंस के अंदर काफ़ी जगह जो है कैमराज वगैरह लगाई जाएंगी, ये सब बातें। Smart living, smart environment, smart economy, smart governance, smart population, smart mobility, इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। स्मार्ट सिटीज़ मिशन, ये चीज़ हो गई, ये सब हो गया। चलो ओडीएफ, ओडीएफ क्या चीज़ होती है, तो ओपन डिफेक्शन फ्री विलेजेस, नाम से ही आपको पता पड़ रहा होगा, ओपन डिफेक्शन का मतलब होता है जो बाहर जो शौच वगैरह करते हैं, ठीक है, तो उस बाहर शौच को उससे जो है मुक्ति वगैरह पाना किसका पार्ट है, ये स्वच्छ भारत मिशन का पार्ट है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का पार्ट है, है ना। यहाँ पे fifty thousand O D F plus villages वगैरह अभी तक अपन ने क्रॉस कर लिए हैं, लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि अभी तक यहाँ पर कम्प्लीटली वो चीज़ जो है ओपन डिफेक्शन वगैरह बंद हो गया? नहीं हुआ है। जैसे मैं जहाँ पे रहता हूँ वो थोड़ा सिटी का आउटर पेरीफेरी है, इसके जस्ट मतलब हम जहाँ पर रहते हैं उसके जस्ट थोड़ा सा पीछे, उसके जस्ट थोड़ा सा पीछे एक जो है ट्राइबल एरिया है, ठीक है, वहाँ पे कुछ पर्टिकुलर एसटीज रहते हैं, तो प्रॉपर ट्राइबल एरिया है, मतलब आप जो देखेंगे एकदम ऐसी कच्ची सी रोड है और वहाँ पे सब वो गवरी वगैरह खेलते हैं और प्रॉपर ट्राइबल एरिया है, है ना। उस ट्राइबल एरिया के अंदर जो है क्या गवर्नमेंट ने कुछ काम करा? बिल्कुल करा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट करा। मैं कितनी बार जो है वहाँ पर कुछ मतलब जो है किसी को छोड़ने या लेने वगैरह जाता हूँ तो मैं देखता हूँ, तो वहाँ पे वहाँ पे काम तो करा ही है, ठीक है। कैसा काम करा है वहाँ पे, जो भी उनके घर वगैरह है काफ़ी सारे मल्टीपल अलग अलग कच्चे कच्चे घर हैं उनके तो, ठीक है, प्रॉपर दीवारें भी नहीं है, कच्चे कच्चे घर हैं। तो उन कच्चे घरों के बाहर में बाहर पक्के उन्होंने जो है टॉयलेट्स बनाए हैं, ठीक है, टॉयलेट्स बनाए, लेकिन क्या वो उन टॉयलेट्स को यूज़ करते हैं? नहीं करते हैं। वो लोग क्या करते हैं, वो लोग उन टॉयलेट्स को ताला लगा के रखते हैं कि ये तो हमारे कोई गेस्ट वेस्ट आएगा तो उसके लिए है, ठीक है, अगर हमारा कोई गेस्ट वेस्ट आ जाता है, कोई बाहर से कोई बड़ा आदमी आता है हमको मिलने आता है, या फिर कोई और दूसरे गांव से अगर कोई आता है, या कुछ और कुछ फंक्शन वगैरह है, तब ये चीज़ काम में आएगी। अभी तो हम जो कहाँ जाएंगे, अभी हम सबके सब खेत में जाएंगे, चाहे बच्चा हो या बूढ़ा हो, सबके सब कहाँ जाएंगे, खेत में जाएंगे। तो ये बात है, अपन को इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। सिर्फ टॉयलेट बना देने से कुछ नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर भी इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस करा गया, जैसे कि आ, देखो कहाँ पर है, यहाँ कहीं है यार, देखना। हाँ, even if toilets are available behaviour change efforts are still needed, ठीक है। तो बिहेवियर चेंज एफर्ट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, समझ में आया। उसके अलावा क्या चीज़ है, आ, ये प्राइमरी कॉजेस क्या है, ओपन डिफेक्शन के प्राइमरी कॉजेस क्या होते हैं। सबसे पहली बात तो या तो टॉयलेट ही नहीं है, या फिर जो ट्रेडिशनल कल्चरल प्रैक्टिस है वो अभी तक यही चल रही है कि हम तो हमारे जो है बाप दादा भी वहीं पर अपना कार्यक्रम करते थे, हम भी वहीं पे जाके करेंगे, ठीक है। तो वो ठीक बात नहीं है। फिर उसके बाद क्या है, सैनिटेशन इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह हो गया, सर्विसेज आर नॉट अवेलेबल वगैरह, ये सब चीज़ें हो गई। Open defecation free, open defecation free के बारे में यहाँ पर प्लस विलेजेस वगैरह के बारे में यहाँ पे कुछ लिख रखा है कि भाई ऐसा जहाँ पे जो है टॉयलेट्स वगैरह का इस्तेमाल किया जाए। ये जो एसडीजी गोल है, एसडीजी गोल नंबर सिक्स, उसके साथ काफ़ी ज़्यादा कंकरेंस में है। क्या है, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। क्या है गोल का नाम, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। और कौन कौन से एसडीजी के गोल हैं अपन ने अभी तक पढ़े हैं, तो एसडीजी का गोल नंबर वन भी अपन अभी तक पढ़ चुके हैं, जिसका नाम है जीरो हंगर। फिर टू भी अपन पढ़ चुके हैं जिसका नाम है नो पॉवर्टी, है ना। फिर उसके बाद अभी अपन ने जो है उसके अलावा थ्री भी अपन देख चुके हैं, हेल्थ, हेल्थ के ऊपर ये कुछ है, ठीक है, हेल्थ और एक बार वापस चेक करेंगे, हेल्थ वगैरह कुछ है। उसके अलावा अपन ने क्या देखा, life on land, life on land देखा है, ठीक है। लाइफ ऑन लैंड कौन सा है, लाइफ ऑन लैंड फिफ्टीन नंबर का है। उसके अलावा लाइफ इन वाटर भी देखा है, ठीक है, लाइफ इन वाटर, तो लाइफ इन वाटर फोर्टीन नंबर का है। क्लाइमेट एक्शन अपन ने देखा है थर्टीन नंबर पे। ये सारे मेंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्री के अंदर नंबर तो भली ना पूछे, लेकिन जो है ये चीज़ ज़रूर पूछ सकते हैं कि इसमें से कौन सा एसडीजी है या नहीं है, समझ में आया। तो क्लाइमेट एक्शन अपन ज़रूर देख चुके हैं। उसके अलावा अभी अपन ने और कौन सा पढ़ा, अभी अपन ने नंबर सिक्स पढ़ा। नंबर सिक्स के अंदर क्या चीज़ है, देखो इनकी नंबरिंग है ना, बिना नंबरिंग के ही याद रखना तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नंबरिंग के साथ तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। आ, फिर अपन ने सिक्स पढ़ा, सिक्स के अंदर क्या चीज़ है, तो क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन, इसे अपन पहले भी वैसे देख चुके हैं, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन, समझ में आया, गुड। फिर उसके बाद क्या है, सॉलिड लिक्विड, ये सब चीज़ें हो गई। स्वच्छ भारत मिशन फेज टू ग्रामीण ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर शुरू हो गया था, ये सब चीज़ें। माइक्रो एलईडी, अब ये जो एप्पल के जो ये चीज़ लगा रखी थी, ठीक है, थंबनेल के अंदर, कोई बहुत ज़्यादा खास चीज़ नहीं है, यूं ही टाइम पास के लिए, लेकिन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से जो आ, आ, जो अपना प्री के अंदर भी और मेंस के अंदर भी वहाँ पर थोड़ा सा कुछ काम आ जाता है। बाकी जो एप्पल वैपल क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है वो अपने कुछ काम का नहीं है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से अपने लिए क्या काम आता है, माइक्रो एलईडी, ये चीज़ काम में आती है। अभी जो फोन्स वगैरह होते हैं, काफ़ी सारे टीवीज टैबलेट्स वगैरह होते हैं, उसके अंदर क्या चीज़ लगती है, ओ लेड डिस्प्ले लगता है, ठीक है, ओ एल ई डी है ना। इस ओ एल ई डी से पहले एल ई डी भी आ चुका है। एल ई डी के अलावा जो है उससे बहुत पहले एल सी डी चलते थे, ठीक है, और अब जो है क्यू एल ई डी भी है, ठीक है, लेकिन लार्जली जो सबके अंदर है ओ एल ई डी लगता है। और इस ओ एल ई डी के अलावा सैमसंग वगैरह ने अभी इस क्या चीज़ को डेवलप करा है, माइक्रो एल ई डी को डेवलप करा है। लेकिन क्या ये अभी तक कहीं पे लगा है? नहीं, अभी तक लगा नहीं। ये लोग भी बोल रहे हैं कि हम 2024 या 25 तक अपनी जो वॉचेस वगैरह है उनके अंदर इसे लगाने का प्लान बना रहे हैं, ठीक है। तो फ़ोन में और मैक वगैरह जो है उनके अंदर आने में तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अभी समझो ये अपने लिए क्या काम का है। अपने लिए सबसे पहली बात तो जो ये माइक्रो एलईडी है ये किसके ऊपर बेस्ड होता है, तो ये सेफायर के ऊपर बेस्ड होता है, ठीक है। सेफायर याद रखना, इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा, है ना, और कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। तो ये सेफायर के ऊपर बेस्ड होता है, बहुत ज़्यादा छोटा होता है। जैसे सैमसंग ने एक बात बताई थी कि तुम एक सेंटीमीटर हेयर को पकड़ो, एक सेंटीमीटर हेयर, और फिर उस एक सेंटीमीटर हेयर को अगर 200 हिस्सों में काट दोगे ना, 200 हिस्सों, 200 पार्ट्स, तो फिर एक माइक्रो एलईडी वगैरह वो चीज़ बनेगी, ठीक है। That is micro LED, how small micro LED is, ठीक है। तो ये वैसे नैनो टेक्नोलॉजी और उसका पार्ट हो जाता है। तो अपने पेपर के अंदर दे रखा है नैनो टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी दोनों के ऊपर फोकस कर रखा है, समझ में आया? फिर क्या चीज़ है, each of these micro LEDs are semiconductors. ये जितने भी हैं ये सेमीकंडक्टर्स भी हैं, तो इस, इस पर्सपेक्टिव से लिए भी अपने लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेफायर का याद रखना, उसके अलावा सेमीकंडक्टर्स भी हैं ये याद रखना। ये सब यहाँ पे कुछ एक चीज़ें दे रखी है कि ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा इसकी ब्राइटनेस है। अभी कितनी ब्राइटनेस मैक्सिमम होती है तो 2000 निट्स ऐसा कुछ वो कुछ है, ठीक है, तो उतनी होती है। इसके अंदर कितनी, इसके अंदर 4000 है, तो बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा। ये रहा, ठीक है, 4000 निट्स, ठीक है। तो ये कितनी है अभी अपने पास जितनी भी आती है ना, ये रफली डबल ओलेड और एलसीडी वगैरह के अंदर जो आती है उसके रफली डबल है। और जो है ब्राइटर होता है, बेटर कलर रिप्रोडक्शन वगैरह होता है, एकदम ऐसा लगता है कि जैसे जो है फोटो इसके ऊपर बिल्कुल पेंट करी गई है, ऐसे कुछ कुछ फीलिंग आती है, बढ़िया है, ठीक है। 98 पार्टिसिपेटिंग नेशंस। <clears throat> ये एरो इंडिया है, ठीक है, एरो इंडिया हर साल होता है। अभी कहाँ हो रहा है, अभी येलहंका में हो रहा है, ठीक है, येलहंका एयरफोर्स बेस, ठीक है। अब ये चीज़ जो है यूजुअली यहाँ पे येलहंका और इधर ही होता है, बैंगलोर के यहीं पर होता है। तो यहाँ पर किसके ऊपर फोकस करा, करा जाएगा, तो देखो ती-, 5 दिन का है टोटल सिस्टम, है ना। 5 दिन में से 3 दिन का तो जो है वो बिजनेस होगा, पूरा बिजनेस का ही मामला होगा। जो भी बड़े बड़े डेलीगेट्स वगैरह होंगे मल्टीपल अलग अलग कंट्रीज़ के, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होंगे, बहुत सारी अलग अलग जो है डिफेंस इंडस्ट्रीज़ वगैरह के, ठीक है, मतलब डिफेंस कंपनीज वगैरह के, उसके अलावा भी जो दूसरी अलग अलग काफ़ी सारी कंट्रीज़ वगैरह होंगे, तो उनके सारे लोग आएंगे और अपने यहाँ के भी काफ़ी सारे डेलीगेट्स वगैरह आएंगे, कुछ फॉरेन डिफेंस मिनिस्टर्स वगैरह आएंगे, ये सारे लोग आएंगे, समझ में आया? और ये सारे लोग फिर बाद में मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन काफ़ी सारे साइन करने का है। टोटल 251 अपन ने जो है उम्मीद करी है कि 251 मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन अपन साइन कर लेंगे, ठीक है। और इससे अपन को कितने का फायदा हो सकता है, तो 75,000 करोड़ की डील्स हो सकती है, ठीक है। फायदा कितने का होगा ये इसके अंदर है। और चीज़ मतलब काफ़ी सारी अपन दूसरी इन कंपनीज वगैरह को भी बनाए कि तुम हमारे साथ आओ, अपन दोनों जो है साथ में मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, ठीक है। इंडियन और जो आप लोग हैं अपन दोनों साथ में मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, को डेवलपमेंट को प्रोडक्शन करते हैं। उसके अलावा क्या चीज़ है, तीन दिन तो ये बिजनेस के होंगे और दो दिन जो नॉर्मल जनरल पब्लिक वगैरह उनके लिए होंगे 16 एंड 17, ठीक है। अगर कोई वहाँ पे रहता है तो देखना ज़रूर, बहुत बढ़िया चीज़ें होती है। फिर उसके बाद क्या चीज़ है, यहाँ पे देखो असी रिवर के बारे में दे रखा है। ये असी रिवर का क्या है, तो वाराणसी जो जगह है, ठीक है, उसका आधा नाम इसी रिवर से आता है, असी रिवर। ये असी रिवर वैसे गंगा की एक ट्राइब्यूटरी है। गंगा की क्या है, गंगा की एक ट्राइब्यूटरी है। इस ट्राइब्यूटरी की अभी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। पहले जो है ये 50 मीटर की हुआ करती थी, अब बस 30 मीटर की रह गई है, तो नियरली आधी हो चुकी है। समझ में, नियरली आधी हो चुकी। और क्यों हो चुकी है आधी, इसलिए हो चुकी क्योंकि काफ़ी सारा इसके अंदर सीवर वगैरह डंप करते हैं, ओवर टू डजन यानी कि 24 नालों का कचरा सारा जितना भी होता है वो सब कुछ इसके अंदर आता है। और अभी मैंने आपको एक दो दिन पहले ही Environment की लेक्चर सीरीज़ के अंदर समझाया था कि इस कचरे के अंदर से क्या, इस कचरे की वजह से क्या चीज़ होती है, यूट्रोफिकेशन वगैरह होता है और काफ़ी ज़्यादा जो है लॉस होता है, है ना, बायोडाइवर्सिटी वगैरह को पूरे को लॉस होता है, बहुत ज़्यादा जो नुकसान होता है वाटर बॉडीज़ को। यहाँ पर अपने लिए क्या काम का है, अपने लिए मैप काम का है। रिवर्स के ऊपर रेगुलरली क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं, ठीक है। वैसे जो है अगर मैं आपको इसके ऊपर ध्यान दूं तो यूजुअली लोग गंगा पढ़ते हैं, बट गंगा के ऊपर इतना ज़्यादा क्वेश्चन मैंने अभी तक बहुत ज़्यादा देखे नहीं है, ठीक है। लार्जली जिसके ऊपर फोकस करा जाता है सबसे पहले नंबर पे वो सदर्न जो है, सदर्न इंडिया की जो रिवर्स है उनके ऊपर फोकस किया जाता है। उसके बाद में फिर जो ब्रह्मपुत्रा है और इंडस है इनके ऊपर फोकस किया जाता है। उसके बाद में जो है गंगा के ऊपर फोकस किया जाता है, ठीक है। और जब सब खत्म हो जाता है फिर नर्मदा और तापी और इनकी बारी आती है, ठीक है। तो इनके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जाता है। यहाँ पर देखो जो सदर्न इंडिया की रिवर्स है जैसे कि महानदी हो गया है ना, कावेरी हो गया, कृष्णा हो गया, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है, तो इनको आप जो है ध्यान में रखें। अभी गंगा पढ़ लेते हैं क्योंकि ये जो अस्सी रिवर है ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो और कौन कौन सी गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं यहाँ पर देखो, देखो सबसे पहले सबसे पहले यहाँ से गंगा शुरू होती है, ठीक है, यहाँ से गंगा शुरू होती है। ये जो पार्ट है, इस पार्ट के अंदर क्या चीज़ है, इस पार्ट के अंदर दो चीज़ें जुड़ती है, एक तो भागीरथी और एक अलकनंदा, है ना, मतलब यहाँ से आती है, ठीक है, एक तो भागीरथी और एक अलकनंदा। फिर उसके बाद वो दोनों जाके यहाँ कहीं पे मिल जाती हैं, फिर उसके बाद गंगा बन जाती है। उसके बीच में यहाँ पर एक रिवर और जुड़ी थी जिसका नाम था रामगंगा, ठीक है, रामगंगा। उसके अलावा क्या चीज़ है, उसके अलावा ये गंगा बन गई। गंगा के साथ में पैरेलल एक रिवर और चल रही होती है यमुना, अभी इस यमुना को भी पढ़ेंगे, ठीक है। गंगा के साथ में पैरेलल एक रिवर और चल रही होती है यमुना। फिर गंगा की कुछ एक रिवर्स है, राइट बैंक और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है, इनको अपन कैसे याद रख सकते हैं, तो जी जी जी, <laughs> ठीक है, जी जी जी, और फिर बाद में जो है के, बस इतना सही है, ठीक है, थ्री जी के, थ्री जी के ऐसे करके आप याद कर सकते हो। इस थ्री जी के के अंदर क्या है, सबसे पहले गोमती, फिर घाघर, फिर गंडक, है ना, लास्ट में कोसी, ये सारी है। इनके अलावा छोटी छोटी खूब सारी हैं, कंफ्यूज मत होना, अभी जितना पढ़ रहे हैं उनको पढ़ लेते हैं एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर देखो गोमती, घाघर, गंडक और कोसी। उसके बाद नीचे और कौन कौन सी है, तो नीचे एक तो जो है तामसा है और सोन है, और क्या है, बस यही है, है ना। अब यहाँ देखो यमुना, यमुना भी उससे मिलती है, है ना। तो यमुना जो उससे मिल रही है, यमुना के अंदर और कौन कौन सी रिवर मिलती है, तो बानस मिलती है, चंबल मिलती है, बेटवा मिलती है, और केन के बारे में यहाँ पर नहीं दे रखा, केन भी मिलती है, यहाँ पर केन भी आ जाती है, ठीक है, वो भी नीचे से ही मिलती है गंगा में, ठीक है। तो ये भी हो गई, ठीक है, समझ में आया। तो बानस, चंबल, बेटवा, केन, सोन, तामस, है ना, और ऊपर क्या क्या आ गया, रामगंगा आ गया, और यमुना आ गया, गोमती आ गया, घाघर आ गया, गंडक आ गया, कोसी आ गया। फिर नीचे जाके यहाँ पे फरक्का बराज आता है। फरक्का बराज से ये जो है डाइवर्ट कर जाती है, एक तो बांग्लादेश के अंदर जाती है, बांग्लादेश के अंदर यहाँ पे इसको गंगा पहले थोड़ा नाम होता है, फिर गंगा के बाद में इधर से जो है ब्रह्मपुत्र जिसे जमुना बुलाते हैं वो आती है, फिर इसके बाद में यहाँ से इसके अंदर मेघना जुड़ती है। तो ये जो गंगा और जमुना इन दोनों को मिलाकर पद्मा बोलते हैं, इसको पद्मा बोलते हैं पूरे को, है ना। और यहाँ पर जो फिर बाद में मेघना जुड़ जाती है तो उसका पूरे का नाम मेघना हो जाता है। यहाँ पे जितना सा जो छोटा सा पार्ट है उसको मेघना बोलते हैं, लेकिन मेघना होती बहुत भारी है, ठीक है, पद्मा भी बहुत भारी होती है क्योंकि ये दोनों बहुत हैवी रिवर्स हो जाती है। फिर समझ में आया, ये सारी रिवर्स हैं, ठीक है। अब खाली उनको ऐसे नहीं छोड़ देना, इसको पूरा मैप को अपन ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखो भागीरथी और अलकनंदा, सबसे पहले इसको पढ़ा अपन है, फिर भागीरथी और अलकनंदा ये नीचे जा रही है, है ना, सिंपल सी बात। फिर यहाँ से एक तो हुगली निकल जा रही है और एक जमुना निकल जा रही है, इधर एक हुगली आ रही है और एक जमुना आ रही है। फिर ऊपर से क्या क्या चीज़ आ रही है, ऊपर से एक तो आ रही है रामगंगा, है ना। रामगंगा के बाद थ्री जी अपन ने पढ़ा, थ्री जी पढ़ा ना, तो ऐसे तीन जी बना दो, कौन कौन से, गंडक, ठीक है, घाघर, और उसके अलावा और कौन सी है बताओ, गंडक, घाघर और एक और जी रह रहा है, है ना। उसके अलावा और क्या चीज़ है, उसके अलावा यहाँ पर आ रहा थ्री जी के, तो कोसी, कोसी भी आ गया। फिर साथ में एक रिवर और चल रही होती है जिसका नाम होता है यमुना, है ना। इस यमुना के अंदर क्या क्या चीज़ें मिल रही होती है, इस यमुना के अंदर एक तो चंबल मिल रही होती है और एक बानस मिल रही होती है। और क्या क्या चीज़ें होती हैं, और यहाँ पर जो है कोसी भी, कोसी तो गिन लिया अपन ना, ठीक है। केन, बेटवा एक यहाँ पे बेटवा आता है ना, उसके अलावा यहाँ कहीं पे केन भी आता है। उसके अलावा जो है, अ, केन, बेटवा और एक और कौन सा बच्चा बताओ, एक यहाँ पे एक रिवर और है, ठीक है। प्राइमरीली ये सारी अपनी रिवर्स हो गई। तो कौन कौन सी बच गई भाई, घाघर, गोमती, गोमती नहीं पढ़ा अपन ने, गोमती भी एक आ जाती है, ठीक है। तो थर्ड वाली गोमती। फिर उसके बाद क्या चीज़ है, गोमती, घाघर, गंडक, ये सारी हो गई, कोसी हो गई, ठीक है। तमस, तमस भी रह गई, है ना, तमस आ जाती है और सोन आ जाती है, तमस और सोन रह गया अपना। दामोदर जो है, दामोदर हुगली की है, ठीक है, तो इसको कंफ्यूज मत करना, दामोदर अलग चीज़ है और हुगली जो है, हुगली एक डिस्ट्रीब्यूटरी है, ट्रिब्यूटरी नहीं है, ठीक है, इसमें भी कंफ्यूज मत करना। बानस हो गया, चंबल हो गया, बेटवा हो गया, रामगंगा वगैरह, ये सारी चीज़ें हो गई, ये सब हो गया अपना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बच गया, एक तो सोन बच गया, है ना, और एक तमस बच गया, ठीक है, ये सारी चीज़ें बस, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आया हो, इसके ऊपर ध्यान देना इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर मेजर प्राइमरी अगर ये यही पढ़ लोगे ना तो काफ़ी सारा एलिमिनेशन में तो मदद मिलेगी, क्योंकि क्वेश्चन ये टफ पूछने वाले हैं। अपन सोचेंगे कि भाई इसको रट लें रट लें, कितना ही रट लो कुछ नहीं होने वाला। एसएससी में ज़्यादा से ज़्यादा आ सकती है ये चीज़, या फिर कोई दूसरा जो छोटे मोटे एग्जाम है उसके अंदर आ सकती है। उनको पता है कि सारे के सारे गंडक, घाघर, कोसी वगैरह सबके सब चाट के जाते हैं, तो वो नहीं पूछते इनमें से सवाल। <laughs> ठीक है, क्या करें हम। फिर उसके बाद क्या है, यहाँ पर देखो न्यूजीलैंड के अंदर एक साइक्लोन आने का है, साइक्लोन गेब्रियल। तो यहाँ पे ये न्यूजीलैंड का मैंने मैप दे रखा है, इसको आप बाद में आराम से देख सकते हैं। ये पॉलिनेशिया और माइक्रोनेशिया और मेलानेशिया, इन सब के बारे में कुछ कुछ दे रखा है। ये न्यूजीलैंड है, है ना, और यहाँ पे ये तस्मान, तस्मान सी है, ये तस्मानिया है, ये ग्रेट बैरियर रीफ वगैरह है। फिर क्या है, आप देखो ये शायद लास्ट न्यूज़ है, हाँ ये लास्ट न्यूज़ है, इसके अंदर कुछ भी नहीं, ये लोग आप, ये आप खुद से पढ़ सकते हैं। देखो आ, चाइना अक्साई चीन, अभी क्या है कि यहाँ पर ये वाला जो रीजन है पूरा, अपन इंडिया का मैप अक्सर ऐसा ड्रॉ करते हैं, लेकिन एक्चुअल आपको पता है कि भाई इंडिया का मैप कैसा है। एक्चुअल में इंडिया का मैप जो है वो, वो कुछ ऐसा है, ठीक है, इस टाइप का ऐसा कुछ है। मैंने थोड़ा सही नहीं बनाया इसको, ठीक है, लेकिन वो ऐसे ही कुछ है, ठीक है, यहाँ से ऐसे थोड़ा सा ऊपर जाके फिर ऐसा कुछ है, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो अपने पास कौन सी चीज़ नहीं है, अपने पास गिलगिट नहीं है, बाल्टिस्तान नहीं है, वो वाला तो रीजन इधर हो गया, और ये वाला जो कश्मीर का रीजन है वो वाला रीजन यहाँ पर हो गया।
उसके अलावा ये जो पूरा पार्ट है इसे अक्साई चीन कहा जाता है, ठीक है, अक्साई चीन। इस अक्साई चीन का रीजन भी अपने पास नहीं है, कब से नहीं है, 1962 से नहीं है। एक्चुअली है तो उससे पहले से ही नहीं, ठीक है, लेकिन 1962 के अंदर अपन को पता पड़ा था कि भाई अपने पास नहीं है। <laughs> ठीक है, अपनी जो है जो भी है, अब आप कुछ भी कह लो। उसके बाद क्या चीज़ है, यहाँ पर जब इन्होंने एक हाईवे बना दिया था ऐसे, ठीक है, लंबा सा हाईवे बना दिया था, 1962 में बन गया था, तब अपन को पता पड़ा कि भाई ये पार्ट अपने पास नहीं है, और वैसे है होना ये पार्ट अपना चाहिए, समझ में, ठीक है, कायदे के अनुसार ये पार्ट अपना होना चाहिए, लेकिन ये पार्ट अपने पास नहीं है। तो यहाँ पे कौन कौन सी माउंटेन रेंजेस आती है ये अपना काम आ जाता है। एक तो कुनलून, कुनलून माउंटेन्स, दूसरा सोडा प्लेन्स, तीसरा, अ, जो है पैंगोंग रेंज। उसके अलावा क्या चीज़ है, उसके अलावा ये पैंगोंग सो और ताऊ मुरारी वगैरह तो आपने पढ़ा ही होगा, है ना। और यहाँ पे क्या चीज़ है देखो, सबसे ऊपर काराकोरम, अभी जो राजस्थान में सीईटी का पेपर हुआ था, ठीक है, तो उस सीईटी के पेपर के अंदर पूछा गया था कि, अ, इन रेंजेस को आप वो करो, नेम करो, लिस्ट करो कि पहले कौन सी आती, बाद में कौन सी आती। तो एक तो शिवालिक दे रखा था, एक जास्कर दे रखा था, एक काराकोरम दे रखा था और एक लद्दाख दे रखा था। अभी इसको देखते हैं, देखो शिवालिक हमेशा सबसे नीचे आती है, यहाँ पर शिवालिक, ठीक है, शिवालिक हमेशा सबसे नीचे आती है। शिवालिक से ऊपर क्या चीज़ आती है, तो शिवालिक से ऊपर जो ग्रेटर हिमालयाज, मिडिल हिमालयाज वो आते हैं, ठीक है, शिवालिक लोअर हिमालयाज है, बहुत नीचे आते हैं। तो शिवालिक तो सबसे लास्ट में हो गया। काराकोरम हमेशा सबसे ऊपर आएगा, ये देखो काराकोरम, ये ट्रांस हिमालयाज के पार्ट है, समझ में आया? ट्रांस हिमालयाज के पार्ट है, तो ट्रांस हिमालयाज के ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। ट्रांस हिमालयाज के पार्ट यहाँ पे देखो ग्रेट काराकोरम, ग्रेट काराकोरम के बाद क्या चीज़ आती है, ग्रेट काराकोरम के बाद यहाँ पे ये पीर पंजाल, ये जास्कर, ठीक है, यहाँ कहीं पे लद्दाख आता है, ठीक है, यहाँ लद्दाख नहीं दे रखा, यहाँ कहीं पे लद्दाख आता है। उसके अलावा जो है यहाँ पर आता है कैलाश, ठीक है, यहाँ पर कैलाश आता है। अब कैलाश किधर है देखो, इसको समझो, लद्दाख के जस्ट इस तरफ कैलाश है और कैलाश अपने यहाँ पर नहीं है। कैलाश जो है चाइना में और, अ, जो क्या नाम है नेपाल, ठीक है, चाइना नेपाल में है, ठीक है, अपने यहाँ पर नहीं है। कैलाश रेंजेस अपने यहाँ पर इंडिया में नहीं है, ठीक है, चाइना नेपाल में शुरुआत से वही है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि भाई वो भी एरिया उन्होंने ले लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है, शुरुआत से वही है, अपने यहाँ पर नहीं रही है, ठीक है। तो कैलाश रेंज उधर है। उसके अलावा क्या चीज़ है, हम्म, बस ये हो गया काराकोरम सबसे पहले, उसके बाद यहाँ पर जास्कर और पीर, पीर पांजल वगैरह आ जाता है। ये जास्कर वैली दे रखी है, ठीक है, ये वैली ऑफ कश्मीर है, ये पुंछ रियासी हिल्स है, पुंछ रियासी हिल्स को भी याद रखना, पुंछ काफ़ी ज़्यादा फेमस है, काफ़ी ज़्यादा जो है न्यूज़ में रहता है। उसके अलावा क्या चीज़ है, ये ईस्ट लद्दाख प्लेटू वगैरह दे रखा है, है ना, और बस प्राइमरीली मेरे ख्याल से यही सब चीज़ें हैं। गिलगिट मैंने आपको बता दिया गिलगिट के बारे में। यहाँ पे हिंदू राज रेंज है, इस हिंदू राज रेंज को भी आप याद रख सकते हैं। हिंदू, हिंदू राज रेंज कहाँ पर है, गिलगिट के अंदर ऊपर की तरफ है, ठीक है, बस चलो। <clears throat> फिर क्या चीज़ है, बस यही सब अपन ने आज यही सब पढ़ा। अच्छा, इससे पहले क्वेश्चंस वगैरह को भी डिस्कस कर लेते हैं। ये सारी सारी अपन ने रिवर्स देख ली, रिवर्स को वापस एक बार समझ लेना। भागीरथी और अलकनंदा, उसके अलावा रामगंगा, जो गंडक है, गोमती है, घाघर है, कोसी है, और यहाँ पर नीचे जमुना तो अलग हो जाती है, फिर उसके बाद यहाँ पे हुगली भी अलग हो जाती है। उसके अलावा सोन को देखा, तमस को देखा, केन को देखा, बेटवा को देखा, चंबल को देखा, बानस को देखा, यमुना को देखा, है ना। इन सब चीज़ों को अपन ने देख लिया है। उसके अलावा क्या चीज़ है, असी रिवर, असी रिवर को भी याद रख सकते हो, तो असी रिवर भी इससे यहीं कहीं मिलती होगी, बहुत ज़्यादा छोटी पार्ट है वो उसका, ठीक है, लेकिन मिलती यहीं कहीं पर ही होगी, तो आप उसको भी वहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पर ट्राई वगैरह ये सब अपन ने देख लिया है। ये Telegram group का लिंक वगैरह मैंने आप डाल दिया है, PDF का लिंक आपको मिल जाएगा। ये सारे क्वेश्चंस थे, इन क्वेश्चंस को एक बार डिस्कस कर लेते हैं फटाफट। ओके, ये सारे क्वेश्चंस देखो, इन सारे क्वेश्चंस को एक बार डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले which of the following are examples of viruses, इसमें से कौन सा जो है वायरसेस का एग्जांपल है। एच वन एन वन है क्या? हाँ है, इसी को एवियन इन्फ्लुएंजा या फिर बर्ड फ्लू भी कहते हैं, ठीक है। कल अपन ने इसी के ऊपर डिस्कशन करा था। उसके अलावा जूज़ैंथली, जूज़ैंथली को अपन ने कहाँ पर डिस्कस करा था? जूज़ैंथली को अपन ने Environment एंड इकोलॉजी के अंदर डिस्कस करा था। तो ये भी एक वायरस है? बिल्कुल भी नहीं, ये एक एनिमल है, सॉरी एल्गी है, ठीक है। क्या है? एल्गी है, ठीक है। ये एक एल्गी है, किसके साथ में रहती है? कोरल पॉलिप्स के साथ में रहती है, ठीक है, जूज़ैंथली। जूज़ैंथली के अलावा हेपेटाइटिस बी ये वायरस है कि नहीं? हाँ ये वायरस है, और इन्फ्लुएंजा भी वायरस है, ठीक है। तो कौन कौन सी चीज़ें हो गई? वन थ्री और फोर, वन थ्री फोर किसके अंदर है? बी आपका सही जवाब होता है। फिर यहाँ पे देखो which of the following pairs are correctly match. P seventeen official languages, कल ही मैंने आपको बताया पी सेवनटीन ऑफिशियल लैंग्वेजेस में इसके अंदर थ्री फिफ्टी वन जो है वो भी एक डी पी एस पी है, और वो किसकी बात करता है? वो बात करता है हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करने की, समझ में आया? हिंदी लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज वगैरह आगे जाके बनाने की और उस सब की बात करता है। तो पार्ट सेवनटीन के अंदर ऑफिशियल लैंग्वेजेस आता है, इसे याद रखना। किस किस पार्ट को अपन देख चुके हैं वापस से REVISE करते हैं। पार्ट वन, पार्ट वन के अंदर क्या आता है? Union and its territories. Part two, part two के अंदर क्या आता है? सिटीजनशिप। थ्री के अंदर क्या आता है? फंडामेंटल राइट्स। फोर के अंदर क्या आता है? डीपीएसपीस, है ना। फिफ्थ में, फाइव में क्या आता है? नहीं, अच्छा फाइव से पहले फोर ए में क्या आता है? ठीक है, फोर ए के अंदर फंडामेंटल ड्यूटीज। फाइव के अंदर क्या आता है? फाइव के अंदर क्या आता है? यूनियन, यूनियन गवर्नमेंट, ठीक है। और सिक्स के अंदर क्या आता है? स्टेट गवर्नमेंट, है ना। और किसको अपन पढ़ चुके हैं? इलेवेंथ को पढ़ चुके हैं। इलेवेंथ के अंदर क्या चीज आती है? Centre state relations, centre state relations. Nine को देख चुके हैं और नाइन ए को देख चुके हैं। नाइन के अंदर क्या है? पंचायत है। नाइन ए में क्या है? म्युनिसिपैलिटी है, है ना। और किसे देख चुके हैं? सेवनटीन को भी मैंने आपको सेवनटीन के बारे में बता दिया कि सेवनटीन के अंदर क्या है? ऑफिशियल लैंग्वेजेस है, ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेजेस। उसके अलावा पार्ट ट्वेंटी के अंदर क्या है? तो आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट है, बस एक ही पार्ट है, ठीक है। वो क्या चीज़ है? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ये अभी तक नहीं, मतलब ये शायद देखा है अपन ने Polity के अंदर, मैं श्योर नहीं हूँ। उसके अलावा और किस चीज़ को अभी तक अपन देख चुके हैं?
हम्म, ट्वेंटी वगैरह हो गया है ना। इलेक्शंस को भी नहीं देखा ना, इलेक्शंस का भी एक सेपरेट पार्ट अलग से है। चलो फिर पार्ट एट यूनियन टेरिटरीज है कि नहीं? हाँ, पार्ट एट भी यूनियन टेरिटरीज है। तो अब आपसे कोई पूछे तो उसको भी याद रखना है, पार्ट एट के अंदर क्या आता है? यूनियन टेरिटरीज। क्या आता है? यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज नहीं, यूनियन टेरिटरीज, दोनों अलग अलग चीजें हैं। पार्ट वन में union, union and its territories आता है, पार्ट एट के अंदर यूनियन टेरिटरीज आता है, ठीक है। उसके अलावा पार्ट टेन में क्या चीज़ है? पार्ट टेन के अंदर शेड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरियाज है। शेड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरियाज, इसे भी कंफ्यूज नहीं करना है। शेड्यूल के लिए शेड्यूल फाइव और शेड्यूल सिक्स अलग है, ठीक है। शेड्यूल्स के अंदर आते हैं ट्राइबल एरियाज वगैरह, इन सब ऑटोनोमस रीजन्स वगैरह से रिलेटेड। अभी ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है, अगर आपने जो है वो उनके बारे में सुना हो, इसे अपन ने भी डिस्कस करा है डिटेल में। जो अभी लद्दाख के अंदर जो सिचुएशन चल रही है उसके बारे में अगर आपने सुना हो तो ये अभी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। तो शेड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरियाज किस में आता है? पार्ट टेन में आता है। किस में आता है? पार्ट टेन में शेड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरियाज। समझ में आया? तो तीनों पेयर सही हो जाते हैं, ओनली वन पेयर नहीं, ओनली टू पेयर्स नहीं, थ्री पेयर्स, तीनों के तीनों पेयर सही जवाब है। समझ में आया? फिर which of the following part pairs are correctly matched. तो डीपीएसपी अभी मैंने आपको बताया कि ये जो है हिंदी लैंग्वेज को प्रमोशन करेंगे और ये पार्ट फोर में नहीं आता है, उसके बाद भी ये डीपीएसपी का पार्ट है, याद रखना, ठीक है। पार्ट फोर में न आने के बाद डीपीएसपी के पार्ट सिर्फ तीन आर्टिकल्स हैं, उसमें से एक जो है वो आर्टिकल 351 है, दूसरा 350 ए है, ठीक है, और तीसरा 350 है। समझ में आया? ये तीन जो है ये आर्टिकल्स नॉन जस्टिसिएबल हैं और डीपीएसपी के अंदर नहीं है, डीपीएसपी के अंदर आते हैं, पार्ट फोर में नहीं आते, समझ में आया? फिर आर्टिकल 44 डीपीएसपी के अंदर आता है क्या? बिल्कुल आता है, यूसीसी, ठीक है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये आर्टिकल 44 डीपीएसपी के अंदर आता है। फिर जो है सिक्स सिटीजनशिप, ये आता है कि नहीं आता है? बिल्कुल, ये भी जो है ये भी सिटीजनशिप वाले पार्ट के अंदर आता है, ठीक है, इसे भी याद रखना। करेक्ट पेयर्स वापस कितने हुए? थ्री ऑल, समझ में आया? फिर क्या है, which of the following is not a fundamental right. तो ये सारे, ये जो पूरे हैं, ये तीनों के तीनों फंडामेंटल राइट्स हैं और ये चीज़ कहाँ से आई है अभी समझते हैं इसको। कमर्शियल एड्स बिल्कुल है, साइलेंस बिल्कुल है, freedom to propagate one's views बिल्कुल है। ये चीज़ कहाँ से है? कल मैंने आपको पढ़ाया था आर्टिकल 19 क्लॉज 1 और उसके जो फर्दर सब क्लॉजेस हैं ए बी सी से लेकर के जे, जे तक, ठीक है, इन सबको अपन ने देखा था। तो उसके अंदर से जो ये तीनों चीज़ें हैं, right to access to a welfare state ये है क्या? नहीं, ये नहीं है। ऑल्दो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन जो है पहले प्री के अंदर पूछ चुके हैं। ये चीज़ वेलफेयर स्टेट की चीज़ अपन को कहाँ से मिलती है? प्रियम्बल से मिलती है। कहाँ से मिलती है? कहाँ से मिलती है? प्रियम्बल से मिलती है। समझ में? तो प्रियम्बल को याद रखना है, ठीक है। तो जो है ए बी सी तो वो हो गए कि ये फंडामेंटल राइट में आते हैं, तो इकलौता जवाब आपके पास क्या बचा, क्या चुनना है? नॉट अ फंडामेंटल राइट, तो सही जवाब हुआ डी। समझ में आया? तो 57 का डी आंसर है। फिर which of the following are parts of Western Ghats, इसमें से कौन सा वेस्टर्न घाट्स का पार्ट है? ये फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन है, इससे पहले के सारे क्वेश्चन अपन कर चुके हैं अलग अलग जो डेली जो क्लासेस होती है उसके अंदर, ठीक है।
Which of the following are parts of Western Ghats? इसमें से वेस्टर्न घाट्स का कौन कौन सा पार्ट है, ठीक है, वेस्टर्न घाट्स की क्या क्या पार्ट है। तो सबसे पहले ताल कावेरी, कुदेरमुख, शेषाचलम, वेनुकोंडा, शिरुमली और शेवरॉय। इसके अंदर से सिर्फ ताल कावेरी और कुदेरमुख है। कल ही मैंने आपको बताया था जब अपन उसको डिटेल, जब अपन उसको डिस्कस कर रहे थे कि सबसे पहले सह्याद्री आता है, समझ में आया। सह्याद्री के बाद क्या चीज़ आती है, ऑलराइट, सबसे पहले सह्याद्री आते हैं। सह्याद्री कहाँ आते हैं? महाराष्ट्र में आते हैं। सह्याद्री के बाद यार ये फिर से कुछ कुछ खेल करने लगे, चलो मैं वैसे ही बता देता हूँ आपको। सबसे ऊपर सह्याद्री आते हैं, वेस्टर्न घाट्स पढ़ा रहा हूँ। वेस्टर्न घाट, सह्याद्री, सह्याद्री के बाद क्या चीज़ आती है? सह्याद्री के बाद तीन नहीं सॉरी दो माउंटेन रेंजेस आती है, फिर नीलगिरी आता है और फिर तीन माउंटेन रेंजेस आती है। इस तरीके से आपको याद करवाया था, है ना। बीच में नीलगिरी, उसके ऊपर दो और उसके नीचे तीन, ठीक है। तो ऊपर दो कौन कौन सी? ऊपर दो है ताल कावेरी और कुदेरमुख, ये दोनों है, ठीक है। नीचे तीन कौन कौन सी? नीचे सबसे लास्ट में अपन ने देखा था अगस्त्य मलाई, उसके ऊपर पेरियार, उसके ऊपर अन्नामलाई, ठीक है। तो याद रखना है। शेषाचलम कहाँ पर है? शेषाचलम इन फॉरेस्ट वगैरह के बारे में आपने सुना हो, पुष्पा के अंदर भी शायद यही चीज़ आती है, ठीक है। अ, मैंने देखी नहीं मूवी, आप लोग मुझे, मुझे श्योर नहीं हूँ, ठीक है। फिर शेषाचलम, ऑल्दो इसके अंदर प्री में शायद क्वेश्चन आ चुका है। शेषाचलम ये कहाँ पर है? ये ईस्टर्न घाट्स में है। वेणुकोंडा कहाँ है? वो भी ईस्टर्न घाट्स में है। सिरुमल्ली कहाँ है? वो भी ईस्टर्न घाट्स में है। शेवरॉय कहाँ है? वो भी ईस्टर्न घाट्स में है, ठीक है। सारे के सारे ईस्टर्न घाट्स के, वेस्टर्न घाट्स के सिर्फ दो हैं, ताल कावेरी और कुदेरमुख। तो ए सही जवाब होता है, है ना। और ईस्टर्न घाट्स में कौन कौन है? नदन सिकार्स, ठीक है, और आ, ये नल्ला मल्ला, उसके अलावा वेणुकोंडा, उसके अलावा पालकोंडा, उसके अलावा नगरी, फिर जवड़ी, शेवरॉय, है ना, पंचमलई, ये सारे के सारे वहाँ पर है। सिरुमल्ली वहाँ पर है, और आ, एक दो और भी हैं, ठीक है, वरुसीनाथ ऐसे करके कुछ नाम था एक का, ठीक है, तो वो सारे वहाँ पर हैं, ठीक है, याद रखना है। इस लेक्चर के PDF की लिंक आपको कहाँ मिलेगी? डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, नहीं लगे डिसलाइक करें। अपना जो भी फीडबैक है, क्वेरी है, कमेंट है, कुछ भी चीज़ है, उसको अपने कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें। होमवर्क जो मैंने आपको दिया है, होमवर्क को भी कमेंट सेक्शन में लिखें, ठीक है। और बाकी अगर पिछले लेक्चर्स नहीं देखे तो वहाँ से देख सकते हैं। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपनी सेव्ड मैसेजेस के अंदर भी इसे शेयर कर सकते हैं। Thank you very much.